आपको समझना होगा जर्नल एंट्री कैसे बनता है, और जर्नल एंट्री तो आप इतने समय से करते आए हो ना जिसकी कोई हद नहीं है। जब मैं ग्यारहवीं क्लास में पढ़ता था तो बच्चे कहते थे कि भाई जर्नल एंट्री आनी बहुत जरूरी है, लेकिन ग्यारहवीं क्लास में मुझे नहीं महसूस हुआ कि जर्नल एंट्री वाकई में आनी जरूरी है। मतलब बिना जर्नल एंट्री के भी बच्चे पास हो जा रहे थे। क्यों? क्योंकि वहां पे बहुत सारे चैप्टर बिना जर्नल एंट्री वाले भी हैं। लेकिन जैसे आगे आगे बढ़ोगे तो आपको एक्चुअल पता चलेगा कि जर्नल एंट्री के बाद लेजर बनेगा, लेजर के बाद ट्रायल बैलेंस बनेगा, ट्रायल बैलेंस के बाद बैलेंस शीट बनेगा, और बैलेंस शीट के बाद भी बहुत सारी बातें हो जाती है। अब हम जो काम कर रहे हैं वो बैलेंस शीट बनने के बाद की सारी कहानी कर रहे हैं। तो जर्नल एंट्री बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको सीखना भी बहुत आसान है, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। चलिए कॉन्सेप्ट को एक बार बिल्डअप करते हैं, क्या-क्या हो सकता है। साहब ये है हमारा एक कंपनी, ये है एक कंपनी। मैं अपने ही एग्जांपल लूंगा, आप फटाफट बताइएगा। ये सर बायर कंपनी, ये सर सेलर कंपनी। अब सीधी सी बात है, हम बायर कंपनी की बात करेंगे, books of buyer. Books of buyer मतलब ये जब इस कंपनी को खरीदेगा तो ट्रांजैक्शन तो हुआ ही है, और अकाउंट कहता है ट्रांजैक्शन हुआ तो जर्नल होगा। अब जब ये कंपनी खरीदेगा इसको तो सबसे पहला काम इस कंपनी ने क्या करना है, जब ये कंपनी इस कंपनी को खरीदेगा तो इस कंपनी का पहला काम, भाई तेरी वैल्यूएशन क्या है ये बता दे, और इसका बिजनेस क्या है हमारा, ठीक है। तो हम पहली जो एंट्री करेंगे, मैं थोड़ा सा एक बार हिंट दे देता हूं फिर बाकी आपसे पूछूंगा। फर्स्ट एंट्री जो करेंगे हम क्या करेंगे, क्योंकि मैं इसके बिजनेस को खरीद रहा हूं तो मेरे लिए अब एसेट्स बनेगा ना ये, तो मैं एंट्री करूंगा बिजनेस परचेज अकाउंट डेबिट। मैं यहां पे एस जो सेलर कंपनी लिमिटेड भी कर सकता हूं, और टू मुझे इसे पैसे देने हैं तो इसको पता है क्या क्या बोला जाएगा, इसको बोला जाएगा वेंडर, और वेंडर को पैसा मैं नहीं दूंगा, मेरा अकाउंटेंट देगा, मेरा एडवोकेट देगा, मेरा चार्टेड अकाउंटेंट देगा। तो जो इस कंपनी को, क्योंकि इससे डील कौन करेगा, इसका जो इस कंपनी को जो बंद कर रहा होगा, जो इस कंपनी को बंद कर रहा होगा वो एक चार्टेड अकाउंटेंट होगा या एक वकील होगा, कोई भी हो सकता है। तो ऐसे सिचुएशन में जो इसको बंद करेगा ना, जो पर्सन बंद करेगा उसको बोलते हैं लिक्विडेटर। उसको क्या बोलेंगे, लिक्विडेटर।
लिक्विडेटर, ठीक है ना, यानी जो इस कंपनी को बंद कर रहा होगा व्यक्ति वो होगा लिक्विडेटर, ठीक है ना। तो अब हम बोलेंगे भाई पैसे किसको देने हैं, इसका मालिक कहेगा भाई मेरे को नहीं पता किसको देने हैं, तू तो मेरे किससे बात कर ले, लिक्विडेटर से। तो यानी मैंने बिजनेस तो खरीदा लेकिन मुझे पैसे देने हैं। अब मालिक को पैसा लेगा क्या, अभी बोलेगा मालिक मुझे समझ में नहीं आता, जो बंद कर रहा है वो ज्यादा नॉलेज जानकार है। तो बोला भैया मुझसे नहीं तू उससे बात कर। तो मैंने एक एंट्री कर लिया, purchase business purchase account debit मेरे लिए एसेट्स है, और भैया तेरे को पैसे देने हैं तू तो लेगा नहीं, तो मैं कर दूँगा to liquidator account, to liquidator account account. तो ये एंट्री क्या हो गया, इस एंट्री का मतलब क्या हुआ कि भाई साहब इस एंट्री का मतलब होगा कि कंपनी को कितना पैसा देना वो ड्यू, यानी liquidator amount, liquidator amount due, liquidator का पैसा ड्यू कर दिया। और पहले ना ऑनर्स का जो सेकंड सेमेस्टर हुआ करता था पहले, अब तो नए भी आ गए, तो उसके अंदर तो एक चैप्टर ही था लिक्विडेशन का, लिक्विडेटर वाला पूरा चैप्टर ही था उसमें। तो पहले पहली एंट्री समझिए, एंट्री को समझना है आपको, अगर आप रटोगे कि ऐसे ऐसे होगा तो एग्जाम में सब खत्म। पहली एंट्री क्या करा आपने, मैं बायर की बुक में कर रहा हूं, तो बायर क्या करेगा, उसके सारे बिजनेस को खरीदेगा, तो बिजनेस अकाउंट डेबिट, और भैया खरीदने का मतलब पैसा देता तो टू बैंक कर देता ना, अभी पैसा नहीं देंगे, पहले तय तो कर ले। तो ये एंट्री किससे हुआ है बेसिकली देखा जाए तो किस अमाउंट से हुआ है ये एंट्री, तो ये एंट्री होगा, यही होगा, क्योंकि भाई तेरे को कितने पैसे देने वही तो पीसी होता है। समझ में आया ये एंट्री। अब क्या करेंगे भाई, अब तेरे को लाइबिलिटी बना लिया, अब तेरे सारे एसेट्स को ले लेते हैं और तेरी सारी लाइबिलिटी को ले लेते हैं, क्योंकि ये एंट्री कंपनी के बाद तू बिक गया, अब, अब तेरा कुछ भी नहीं रहा, अब तेरे पास जो भी एसेट्स है वो सब मेरे। अब मेरे तभी होंगे ना जब मैं जर्नल एंट्री करूँगा। तो मैं जर्नल एंट्री करूँगा क्या, इस कंपनी के सारे एसेट्स, मैं जर्नल एंट्री करूँगा all assets account debit to all liability account और टू परचेज कंसिडरेशन पीसी।
To purchase consideration PC. Let suppose example, इसके पास एसेट 10 लाख के हैं, लाइबिलिटी 3 लाख के हैं और पीसी डिसाइड किया मैंने 5 लाख। दूसरा एग्जाम्पल ले लो सर, एसेट्स 10 लाख के हैं, लाइबिलिटी 8 लाख के हैं और पीसी सपोज करो 5 लाख। यही दो कहानी हो सकती है कि भैया तेरे एसेट्स, तो अगर मैं यहाँ पे दोनों चीजें करके दिखाऊँगा, मैं करके मिटा दूँगा। चलो, अगर एसेट्स इसके 10 लाख के हैं और लाइबिलिटी इसके कितने के हैं, 3 लाख के, और पीसी कितने के हैं, तो भाई साहब मैच तो होगा नहीं, मैच तो हुआ ही नहीं ना। तो ऐसे सिचुएशन में देखोगे डिफरेंस कहाँ निकलता है। अगर डिफरेंस निकल रहा हो कहाँ, क्रेडिट में, तो इसका मतलब है कि भाई तेरे एसेट्स थे 10 लाख के, लाइबिलिटी थे 3 लाख के, 7 लाख तो फिर भी कमा लूँगा और तेरे को 5 ही दे रहा हूँ, तो 2 का तो मेरा फायदा हो गया। तो 2 का फायदा होगा तो मैं भेज दूँगा कैपिटल। ये एंट्री जाना पहचाना है, 12वीं क्लास में सिखा दिया जाता है आपको ये। अगर आपने सही से पढ़ाई करी है 12वीं क्लास में तो अदर देन कैश में ये आता है, लेकिन वहाँ पे बस एक यही एंट्री आता है और इसके आगे की कहानी नहीं बताया जाता कि इसके आगे होगा क्या। बस उसके बिजनेस को खरीद के बोलता है, अब बस चुपचाप इतनी एंट्री करके आनी है आपको। अब आगे बताया जाता है भैया बिजनेस को खरीद लिया था 12वीं क्लास में, उसके आगे की कहानी अब समझाई जाती है। दूसरा एस्पेक्ट क्या लिखा मैंने सर, दूसरा एस्पेक्ट ये हो सकता था कि आपका एसेट्स 10 लाख था और लाइबिलिटी मैंने कर दिया 8 लाख और पीसी है आपका 5 लाख, तो ऐसे सिचुएशन में डिफरेंस कहाँ निकल रहा है, डेबिट में। अगर इनकेस डेबिट में निकल जाए डिफरेंस तो उसको मैच करते हैं गुडविल, समझे? यानी सर पहली एंट्री उसके लिक्विडेटर को कितना पैसा देना है, दूसरी एंट्री उसके सारे एसेट्स को और लाइबिलिटी को एंट्री कर लो। सारे एसेट्स का मतलब है फिक्टिशियस एसेट्स को नहीं लेना, सारे एसेट्स को मतलब है क्वेश्चन में जो कहेगा, अगर ये बोलता है कि भाई मैं तेरे ये पर्टिकुलर एसेट्स ही लूँगा तो वही एसेट्स आएँगे, सारे एसेट्स का मतलब है। यानी एडजस्टमेंट में जिस जिस एसेट्स की चर्चा करी गई होगी कि ये लेने के लिए तैयार है उसी एसेट्स को लिया जाएगा। अगर एडजस्टमेंट में कुछ नहीं बोला तो मान लो कि इसके सारे एसेट्स ले लेंगे एक्सेप्ट वैल्यूलेस एसेट्स, जो कि याद होगा मैंने बताया था आपको जिस एसेट्स का कोई वैल्यू नहीं होता। लाइबिलिटी का मतलब आउटसाइडर लाइबिलिटी लेंगे सारा, जिसके अंदर share preference share, equity share और रिजर्व एंड सरप्लस को छोड़ के बाकी सारा का सारा लाइबिलिटी इसका ले लिया जाएगा। ठीक है, दो एंट्री, ये एंट्री किसका है, ये एंट्री है एसेट्स and liability taken करने का, ठीक है साहब। अगली एंट्री, अगली एंट्री ये भी इंतजार कर रहा है मेरे पैसे तो दो, इसको पैसे तो नहीं दिए। अब परचेज कंसिडरेशन डिस्चार्ज करने का हमने पहले देखा कि भैया तेरे को इक्विटी भी दे सकते हैं, प्रेफरेंस भी दे सकते हैं, डिबेंचर भी दे सकते हैं, कैश भी दे सकते हैं, बैंक भी दे सकते हैं, सब मिक्स करके भी दे सकते हैं। तो हम बोलेंगे भाई लिक्विडेटर आ जाओ, तुम्हारा हिसाब किताब बना देते हैं। लिक्विडेटर का हिसाब किताब बनाने के लिए अगली एंट्री क्या होगा sir? Liquidator account, liquidator account debit, और भैया क्या क्या दे रहे हैं वो लिख दो। मैंने इक्विटी दिया तो इक्विटी लिख दो, मैंने प्रेफरेंस शेयर दिया तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल लिख दो, मैंने कैश दिया तो कैश लिख दो, डिबेंचर यानी जो उसको डिस्चार्ज करने में पेमेंट कर रहे हो वो लिख दिया जाएगा यहाँ। सपोज करो इसका पीसी 5 लाख था, 5 में से 2 लाख कैश दे दिया तो कैश में आ जाएगा 2 लाख, 1 लाख का प्रेफरेंस शेयर दे दिया तो 1 लाख यहाँ आ जाएगा, बैलेंस इक्विटी शेयर कैपिटल दे दिया तो यहाँ पे 2 लाख आ जाएगा, और ये पूरे 5 लाख मिल गए। ये एंट्री क्या कहता है? ये एंट्री कहता है सर पीसी डिस्चार्ज हो गया, बीइंग परचेज कंसिडरेशन डिस्चार्ज। तीनों समझ में आए? समझ में आई बात आपको? कोई दिक्कत? एडजस्टमेंट फिक्टिशियस एसेट में भी लेने के लिए बोल सकता है। अगर एडजस्टमेंट में बोलेगा गुनगुन तो लेना ही लेना है।
अमाउंट है या फिर कोई अमाउंट है?
ये, ये यही वाला पीसी यहां आ जाता है, अमाउंट है ये। हाँ, जैसे यहाँ पे अगर देखा जाए तो देखो ना 5 लाख लिया है, यहाँ पीसी में भी देखो 5 लाख एग्जाम्पल से कनेक्ट कर, मतलब हम तैयार कर लेंगे ना कि भाई तेरे लाइबिलिटी तो ले लिया और शेयर होल्डर तुझे इतना देंगे तो दोनों बराबरी कर देंगे। अभी जो ये एंट्री सीख रहे हैं ये नेचर ऑफ एब्जॉर्प्शन कह लो, नेचर ऑफ परचेज कह लो, दोनों में से कोई भी है। ये जो सीख रहे हैं हम नेचर ऑफ परचेज है। नेचर ऑफ मर्जर अलग होता है, थोड़ा अलग होता है, होता तो सबसे ही है, ठीक है। अब बात करते हैं एक्सपेंस का। लास्ट क्लास के अंदर याद होगा एक्सपेंस मैंने बोला बीच में काट दो इसको। अब इसको खर्च करने का लिक्विडेटर बेचारा, लिक्विडेटर बेचारे को पैसे देने हैं। अब ये पहले ही तय हो जाएगा कि इसके पैसे कौन देगा। अगर इसके पैसे ये देता है तो ये बोलेगा मेरे को क्या फर्क पड़ता है, तूने दिए, मेरी एंट्री खत्म।
अगर इसके पैसे कौन देता है, मतलब सेलर कंपनी लिक्विडेटर का पैसा दे दे तेरा, क्योंकि लिक्विडेटर फ्री में काम नहीं करेगा ना, पैसे तो लेगा। अगर यही कंपनी उसके पैसे दे दे तो बोले भाई तेरा काम खत्म, अब एंट्री खत्म हमारी, और कुछ भी नहीं बचा है, बायर की बुक्स ऑफ अकाउंट बंद। करना क्या था भैया, सारे उसके कितने पैसे देने हैं, सारे एसेट्स लिए और उसके पेमेंट दे दिए, और क्या करेगा बायर, और कुछ थोड़ी दे देगा उसको जाके वो। अब बोलता है कि ना ना भाई ना, इसके पैसे तुझे ही देने पड़ेंगे, ये इससे डिस्कस करता है कि इसके पैसे तेरे को ही देने पड़ेंगे, यानी बायर को देने पड़ेंगे इसके पैसे। तो इसका मतलब बहुत साफ साफ है कि बायर को एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ रहे हैं। जितना बायर ने तो पीसी निकाला ही था भाई ये, इसके अलावा भी इसके मान लेते हैं दस हजार देने, तो इसके अलावा दस हजार दे रहे हैं। अब बायर तो मुकर सकता है ना भाई ना, मैं क्यों दूं उसको पैसे, तू दे, नहीं तो मैं तेरी कंपनी नहीं खरीद रहा, वैसे ही तेरी कंपनी घटिया कंपनी है, मैं नहीं खरीदूँगा जा। लेकिन अगर बायर को लगता है कि यार ये कंपनी खरीद लूँगा तो मेरा बड़ा फायदा है, तो वो डील बिगड़ने नहीं देगा, बोलेगा कोई बात नहीं मैं दे दूँगा इसका पैसा। और जब बायर इस स्थिति में होता है कि उसको एक्स्ट्रा पैसा दे दे, जो जो डिमांड मांग ले, तो इसका मतलब इस कंपनी की गुडविल है। तो अगर ये एक्सपेंस का पेमेंट करेगा कौन, बायर, तो उस सिचुएशन में एंट्री करेगा goodwill account debit to bank to bank. देखिए एंट्री को देखने के बाद आपको लगेगा नहीं कि एक्सपेंस पेमेंट हो रहा है ये, इसका मान लिया जाएगा उसने गुडविल के बदले पेमेंट किया है। तो यहाँ पे क्या है ये, ये किस चीज की एंट्री है सर, ये एंट्री है लिक्विडेटेड एक्सपेंस पेड करने का, और पेड कौन कर रहा है, बाय। अगर सेलर पेड करता तो बायर के बुक्स ऑफ अकाउंट पे कोई इफेक्ट नहीं आता, ठीक है। लेकिन समहाउ कई बार ऐसा होता है कि आपका इस एंट्री के अंदर आ रहा है कैपिटल रिजर्व, यानी आपको बोल रहे हो फायदे में खरीदा है, और एक बोल रहे हो हमारा गुडविल भी आ रहा है, तो दोनों चीजें पॉसिबल नहीं है। समझ रहे हो बात मैं क्या बोल रहा हूँ? दो चीजें हो सकती है कि मान लो यहाँ आ गया कैपिटल रिजर्व और बायर को बोला चल ठीक है तेरे खर्चे मैं दे दूँगा, तो यहाँ आप बोल रहे हो मैंने कमा लिए तेरे से पैसे, तेरे को सस्ते में खरीद लिया, और यहाँ बोल रहे तेरे को महँगा में खरीद लिया, ऐसे थोड़ी होगा। एक ही बार आदमी को बोल रहे देख तेरे को सस्ता में खरीदा, अभी रुक तेरे को महँगे में खरीदा, ऐसा नहीं हो सकता ना। होगा ऐसा बताओ? नहीं होगा। तो उस सिचुएशन में क्या होगा, अगर आपका इस एंट्री के अंदर कैपिटल रिजर्व आता है तो यहाँ गुडविल की जगह पे आपको कैपिटल रिजर्व को डेबिट करना पड़ेगा।
या एक और एंट्री करना पड़ेगा गुडविल को राइट ऑफ करने का, एक और एंट्री करना पड़ेगा गुडविल को राइट ऑफ करने का, दैट इज आपका कैपिटल रिजर्व टू गुडविल। समझिए बातों को। अगर पहले से यहाँ गुडविल आ रहा था तब तो बोलेंगे भाई यार तेरे को यहाँ भी तीन लाख एक्स्ट्रा दिया और वहाँ भी तेरे को दस हजार एक्स्ट्रा, दो दो गुडविल, यानी मेरी गुडविल हो जाएगी तीन लाख दस हजार। लेकिन यहाँ सस्ते में और यहाँ महँगा तो पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ गुडविल टू बैंक कर दो, लेकिन इस गुडविल को आपको राइट ऑफ भी करना पड़ेगा और जो पैसा एक्स्ट्रा आपने इससे लिया है कैपिटल रिजर्व टू गुडविल के नाम से। समझे बात? यही दस हजार दस हजार मैं ले लेता हूँ, जितने का उसका था खर्चा। हाँ, कैपिटल रिजर्व टू बैंक भी हो जाता है कई बार, सीधी एंट्री गुडविल से गुडविल कैंसिल आउट। समझ रहे हो? पहली एंट्री क्या था भाई, तेरे को पैसे देने हैं। दूसरी एंट्री तेरे एसेट्स और लाइबिलिटी ले लिया। तीसरा आजा तेरे को इतने इतने पैसे दे दिए। चौथा अब तेरे पर्सनल पैसे मैं अगर दूँगा तो एंट्री करेगा, अगर इससे लेगा तो कोई काम नहीं, ये दोनों एंट्री नहीं होगा। बढ़े आगे, चलो यहीं पे करने की कोशिश करते हैं। सर ये एंट्री कब होगा बताओ, ये एंट्री कब होगा? In case capital reserve generate, यानी अगर कैपिटल रिजर्व जनरेट हुआ हो तो। अब भाई कहानी में क्या होता है, कंपनी कोई भी हो सकती है। अब मान लो इसने बोला मैं स्कूल खोलूँगा, बच्चों को पढ़ाऊँगा, मैं कंपनी बना रहा हूँ, स्कूल खोलेंगे, बच्चों को पढ़ाएँगे, बड़ी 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 बातें करी और इसका बहुत अच्छा कनेक्शन है। अब नेताओं से बड़ा अच्छा कनेक्शन है, नेताओं से बोला मैं स्कूल खोल रहा हूँ, नेता ने बोला बड़ी अच्छे काम है, इसको बहुत सारा पैसा दिया एज अ हेल्प, और कल के दिन ये बेच दे कंपनी, तो फिर गवर्नमेंट बोलेगी ना भाई मैंने तेरे को पैसा दिया है तो तेरे को पैसा दिया है, तो उस सिचुएशन के हिसाब से देखा जाए तो भाई तूने कंपनी बेच दिया, मैं इसको तो नहीं जानता, सारे रूल एंड रेगुलेशन मैंने तेरा चेक किया था, तो ऐसा नहीं हो सकता कि तू कंपनी अब बेचेगा, तो ये रिस्ट्रिक्शन लगा देगा। या तो तू अपनी कंपनी बेच, मुझे कोई एतराज नहीं है, हमारा एक सपना था कि हजार बच्चों को पढ़ाना है और उसके लिए तुझे दस लाख रुपए दिए थे, तो यही सपना ये पूरा करेगा अब मेरा।
यानी जब कंपनी बिक रही है तो उस सिचुएशन में इसको फुलफिल करना था गवर्नमेंट की पॉलिसी को, और ये नहीं कर पाया तो जब ये कंपनी बिकेगी तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेगा कि ठीक है भाई मैं पूरा करूँगा। मैंने स्कूल का एग्जांपल लिया है, गवर्नमेंट सब्सिडरी पता है किस केस में देती है? एक्सपोर्ट के केस में देती है। क्या आप इस कंट्री में एक्सपोर्ट करिए, आपको टैक्स फ्री, ये फ्री, इतना पैसा हम देंगे, तो उसको बोला जाता है स्टैच्यूटरी रिजर्व या एक्सपोर्ट रिजर्व कह लो, या amalgamation एडजस्टमेंट रिजर्व बन जाता है। यानी इस कंपनी के बैलेंस शीट देखोगे ना, सेलर कंपनी के बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में एक आ रहा होगा एक्सपोर्ट रिजर्व, मान लेते हैं दस लाख रुपए आ रहा होगा। जैसे देखते हैं अगले क्वेश्चन में है कि नहीं है, नहीं तो यही दिखा देते हैं, है कोई, ये देखो मिल गया एक्सपोर्ट प्रॉफिट रिजर्व। तो भैया ये किस लिए दिया है तेरे को? तू एक्सपोर्ट कर, लेकिन तूने कंपनी बेच दिया, तो मैंने तुझे बेनिफिट दिया था और मुझे लगा था तू एक्सपोर्ट करेगा तो इंडिया में डॉलर आएगा, लेकिन वो तो मेरा कंप्लीट नहीं हो रहा, तो अब जिम्मेदारी उस कंपनी की बन जाएगी सारे पैसे को एक्सपोर्ट में लगाना जो कंपनी खरीद रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में सारा रिजर्व हम नहीं लेते हैं, एक ऐसा यही रिजर्व बन गया जो कि बायर कंपनी को अपने साथ लेके चलना पड़ेगा। क्यों लेके चलना पड़ेगा? क्योंकि ये रिजर्व बायर सेलर कंपनी का है ही नहीं, सेलर कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट में तो है, लेकिन इसका पर्पस ही अलग है। तो अब इस एक्सपोर्ट रिजर्व को सेम बायर कंपनी को लेना पड़ेगा। तो हमें एक एडजस्टमेंट एंट्री मारनी पड़ती है यहाँ पे। सर क्या एडजस्टमेंट मारनी पड़ती है अगर ऐसा कोई एक्सपोर्ट रिजर्व आ जाए तो? Amalgamation adjustment account debit, amalgamation adjustment account debit to export reserve, और या फिर स्टैच्यूटरी रिजर्व होता है, या फिर क्या होगा स्टैच्यूटरी रिजर्व। ये कौन एंट्री कर रहा है? बायर कर रहा है। बायर एक एसेट्स के साइड ले जाएगा ये, और एक लाइबिलिटी के साइड ये रख लेगा। एसेट्स कहां ले जाएगा? नॉन करंट एसेट्स में, क्योंकि भैया मैं उसका पैसा ले रहा हूं गवर्नमेंट का, तो मेरे लिए लाइबिलिटी है। तो भैया पैसा लिया है ना, तो पैसा लिया है तो कैश में नहीं होगा, वो एक एसेट साइड में आ जाएगा। जब मैं बुक्स ऑफ अकाउंट के ना पूरी बैलेंस शीट भी बनाएंगे तब देखेंगे, पहले एंट्री समझते जाइए, समझ में आ रहा है? अब कई बार ये दोनों कंपनी एक दो, दूसरे कंपनी को कोई खरीदता है ना, तो कब खरीदता है? जब सेम लाइनअप में कंपनी हो।
तभी खरीदा जाता है जनरली। अब ऐसा कभी भी नहीं होता जनरली कि आप कर रहे हो, मान रहे थे कपड़े का काम और आप मोटर बनाने की कंपनी का, मोटर कार बनाने की कंपनी खरीद रहे हो, इसका तो कहीं कनेक्शन ही नहीं है। कपड़े बनाने का काम कर रहे हो, कार की कंपनी खरीद रहे हो, तो आप बिजनेस ही दूसरे में जा रहे हो, इसमें आपको कोई एडवांटेज नहीं मिलेगा। हाँ, लेकिन ये हो सकता है कि आप मोटर कार कंपनी बनाते हो, आपकी कंपनी में स्टील लगता है तो स्टील बनाने की एक कंपनी खरीद लिया जाए, जैसे टाटा ने किया था। टाटा ने सबसे बड़ी कंपनी कोरस को खरीद लिया था इंडिया, इंग्लैंड से। ये 2000 के अंदर खरीदा था इन्होंने कि टाटा का काम था स्टील बनाना, मोटर कार बनाना, वहाँ स्टील का कंजम्पशन था। उसने सोचा यार एक ऐसी कंपनी खरीद लेते हैं जो स्टील बनाएगी, तो जो मैं उस कंपनी से स्टील खरीदता हूँ अपने मोटर कार बनाने की, अब मेरी ही कंपनी बना रही होगी तो सस्ता पड़ेगा। तो कई बार ऐसा होता है ये दोनों आपस में सेम गुड्स को ट्रेड करते हैं, ये इसको बेचता है, ये इसको बेचता है, यानी कॉमन डेट हो जाता है। आपने सेमेस्टर वन में एक पॉइंट पढ़ा था कॉमन डेट का, तो यहाँ पे भी कॉमन डेट हो जाता है। और कॉमन डेट होने की वजह से इनके स्टॉक जो होते हैं ना, उसके अंदर प्रॉफिट का हिस्सा जुड़ जाता है आपस में ही। जब मैंने इस कंपनी को सामान बेचा तो इसका क्लोजिंग स्टॉक होगा, और अगर या इसने इस कंपनी को सामान बेचा तो इसका क्लोजिंग स्टॉक होगा, और इसने इस कंपनी को सामान बेचा होगा एमआरपी पे, और इसने इस कंपनी को सामान बेचा होगा एमआरपी पे। यानी जब ये कंपनी आपस में मर्ज हो जाएगी तो इसका क्लोजिंग स्टॉक को कॉस्ट पे रिकॉर्ड करना चाहिए, और इसके खुद के क्लोजिंग स्टॉक को भी इसको कॉस्ट पे, इसके सेलिंग प्राइस क्रेडिटर में इंक्लूड होगा। तो एक हो जाता है हमारा स्टॉक एडजस्टमेंट। तो अभी उस एडजस्टमेंट की बात नहीं करूँगा, मैं बता रहा हूँ कि amalgamation में क्या-क्या समस्याएँ आती हैं जो करेंगे। एक तो ये हो जाता है हमारा पॉइंट कॉमन। दूसरा ये हो सकता है कि हम ये कंपनी इस कंपनी के डिबेंचर को खरीद ले और बाद में इस कंपनी ने इसी को खरीद लिया, तो भाई अपने डिबेंचर को खुद कैसे खरीद सकते हैं, उसको कैंसिल आउट करना पड़ेगा हमें। बेसिकली पहले ये देखो बायर की कंपनी की एंट्री, इससे पहले ये एंट्री देखते हैं, इसके ऊपर एक छोटा सा सवाल लेते हैं फिर करेंगे, ठीक है ना। एडवांस वाली एंट्री अभी है हमारे पास टाइम तो हम करेंगे। पहली एंट्री क्या बोलता है सर, सामने वाले के बिजनेस को खरीदो, business purchase account debit to liquidation. कोई करना चाहता है seller company account debit to liquidation, vendor company account debit to liquidation कर सकता है। तो सिंपल पहले लेकिन बिजनेस परचेज करना है, business purchase account debit to liquidation. किस अमाउंट से एंट्री किया जाएगा सर, ये परचेज कंसिडरेशन जो निकालना सीखा था वो अमाउंट लिखेंगे। सामने वाली कंपनी के सारे एसेट्स ले लो और सारे लाइबिलिटी ले लो और परचेज कंसिडरेशन भी लिख दो। अब डिपेंड करता है गुडविल निकले या फिर कैपिटल रिजर्व। अगर एक्सपेंस पेमेंट करने की जिम्मेदारी बायर कंपनी ले ले तो एक और एंट्री करना पड़ेगा गुडविल के नाम से, गुडविल टू बैंक, या फिर उस एंट्री को खत्म करने के लिए अगर कैपिटल रिजर्व निकला है तो एक राइट ऑफ की एंट्री कर देंगे। अगर सामने वाली कंपनी को खरीदा जा रहा है और उस कंपनी को पहले से कोई ना कोई ग्रांट, कोई सब्सिडरी कुछ ऐसा मिला हुआ है जिसके लिए वो बना कर रख रहा है, तो वो सब्सिडरी भी हमें लेना पड़ेगा, जिसकी एंट्री करेंगे amalgamation adjustment account debit to, जिस नाम से वहाँ पे पड़ा हुआ है उसी नाम से लेके चले।
समझ में आई बात आप? ठीक है, कुछ एडजस्टमेंट करने जा रहे हैं हम। मान लेते हैं दो कंपनी, एक एक्स लिमिटेड, ध्यान से सुनना, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, अगर सही से समझो तो बोलोगे ये तो नॉर्मल बात ही है। अब ऐसा हुआ, दोनों एस्पेक्ट लेके चलते हैं हम। एक्स लिमिटेड जो है दैट इज बायर, और वाई लिमिटेड कौन है, सेलर। और इस बायर कंपनी को हम ट्रांसफरी कंपनी कहेंगे, मैं लिख देता हूं, और इसको कहते हैं ट्रांसफरर कंपनी, और ये होता है हमारा ट्रांसफरी। ठीक है, डबल ई जब कभी भी लॉ में ज़्यादा से ज़्यादा सेंटेंस मैक्सिमम में, मैंने पहले ही बताया, जिसके आगे डबल ई लगता है वो लेने वाला होता है, जैसे पेई, ट्रांसफरी, डोनी, और जिसके आगे ई आर लगता है वो देने वाला होता है, जैसे डोनर या फिर आपका पेयर, तो वो देने वाला होता है। ठीक है ना। तो एक्स लिमिटेड बायर है और वाई लिमिटेड सेलर है। हुआ ये कि एक्स लिमिटेड जो बायर था, इसने एक्स लिमिटेड जो बायर था ना, इसने सामान बेचा था, और मैं कुछ इसका पहले से एक स्मॉल डिटेल दे देता हूं आपको। इसके पास पहले से ही पहले से स्टॉक है, मान लेते हैं दस हजार का, ठीक है। और इसने क्या करा, इसने इसको सामान बेचा, इसने सामान बेचा मान लेते हैं दस हजार रुपए का। इसके अंदर इंक्लूड प्रॉफिट है, इंक्लूड प्रॉफिट है। किसने सामान बेचा सर? एक्स लिमिटेड ने सोल्ड किया। अब इंक्लूड प्रॉफिट का मतलब बताओ, प्रॉफिट किसने रखा होगा इस पे? एक्स का ही प्रॉफिट होगा, क्योंकि एक्स बेच रहा है तो उसका प्रॉफिट होगा। प्रॉफिट जो रखा ना उसने, वो रखा कितने परसेंट? प्रॉफिट जो था, अरे प्रॉफिट जो था मान लेते हैं ट्वेंटी फाइव परसेंट, या अभी पहले सिंपल देख लेते हैं, दो चार एग्जांपल लेंगे आराम से करेंगे। ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स। अब कोई बच्चा पहले तो मुझे ये बताए कि इसने जो दस हज़ार का सामान बेचा है उसके ऊपर प्रॉफिट इसका बीस परसेंट है, तो ये कितना प्रॉफिट इसके अंदर लेके चल रहा होगा? कौन बताएगा मुझे प्रॉफिट अमाउंट? तो ये कितना कमाएगा इसको बेचेगा तो? तो इसका मतलब सर वेरी सिंपल, ये जो है यहाँ से अर्न कर रहा होगा यानी प्रॉफिट कमा रहा होगा दो हज़ार। सर कैसे पता चला ये? भैया दस हज़ार पे सीधा बीस परसेंट निकाल दिया, और ये जो स्टॉक था दस हज़ार का वो सीधा जाके जैसे इसने खरीदा प्लस और स्टॉक आ गया कितने का, और इसका स्टॉक बन गया एक दस का, समझे? और इसकी भी अपनी एक बैलेंस शीट है सर, इसकी भी अपनी एक बैलेंस शीट है जहां इसके पास पहले से ही स्टॉक है, मान लेते हैं एक लाख पचास हजार। बेचने के बाद, बेचने के बाद हुआ ये कि इन दोनों कंपनी ने सर, इन दोनों कंपनी ने मतलब किन दोनों कंपनी ने, एक्स और वाई ने डिसाइड कर लिया, और अब वाई लिमिटेड को ये खरीदने जा रहा है। कौन? एक्स लिमिटेड। पहले ही बता दिया बायर है। तो अब इस कंपनी को इसने खरीद लिया, तो इसके जितने भी एसेट्स होंगे, जितने भी एसेट होंगे वो सारे एसेट्स किसके कहलाएंगे? अब एक्स के बन जाएंगे। जितने भी इसके एसेट्स होंगे सारे इसके बनेंगे, ठीक है। अब क्या इसका स्टॉक जो है वो भी इसका बनेगा? बिल्कुल बनेगा इसका। तो जब ये इसका स्टॉक उठा के लेके जाएगा, जब ये यहां से ये जो स्टॉक है इसका, अगर ये स्टॉक पूरा उठा के, पूरा स्टॉक उठा के जब ये अपने बैलेंस शीट के अंदर लिखेगा, ध्यान देना, जब ये अपने बैलेंस शीट में लिखेगा, ये बैलेंस शीट पता है किसका है? ये एक्स लिमिटेड का है। तो आप समझोगे कि इस स्टॉक के अंदर एक काम ऐसा है और इस स्टॉक में एक पॉइंट आपको ऐसा नजर आ रहा होगा जो खुद को ही बेचा हुआ सामान नजर आएगा। आपको लग रहा है कोई सा? तो आप इस दस हजार को फोकस करके देखिए, ये दस हजार का इसने इसको बेचा था, लेकिन अल्टीमेटली घूम फिर के किसके पास आ गया?
इसी के पास आ गया। तो ये वाला जो स्टॉक है ये वो स्टॉक होगा जो एक तरीके से अल्टीमेटली ऐसा फील हो रहा है कि इसने इसको भेजा वापस मेरे पास ही आ गया, इसी में ही आ गया। तो इसका मतलब इस स्टॉक के अंदर हमें इस वाले से ऐतराज नहीं है, ये तो पहले ही था, हमें इस वाले एक लाख से भी ऐतराज नहीं है, इसने कहीं और से खरीदा होगा। हमें प्रॉब्लम है दस हजार, और दस हजार में से भी मुझे दस हजार से प्रॉब्लम नहीं है, जितना प्रॉफिट मार्जिन मैंने इसको रखा था अगर मैं यहां से वो प्रॉफिट मार्जिन हटा दूं तो फिर ये सही हो जाएगा, है कि नहीं? क्योंकि मैं अपने स्टॉक में तो अपना स्टॉक प्राइस तो रखूंगा ही, और इसका अगर मैं बताऊं कि ये जो सामान जो इसने इसको बेचा था ना, तो अल्टीमेटली आठ हजार का इसका सामान था जो कि इसने इसको कितने में बेच दिया था। सर ये कैसे पता चला? आपने ही बोला था मुझे कि सर इसने प्रॉफिट कितना कमाया था, दो हजार आठ का सामान दस का बेचा था। जब आठ हजार का सामान इसने दस हजार का बेचा तो ऐसे सिचुएशन में इसको अगर इसको रेक्टिफाई करना है तो अगर इसे रेक्टिफाई करना है तो इसके पास तीन तीन स्टॉक है, ये भी है, तो इसे दस हजार यहां नहीं दिखाना चाहिए साहब, इसे यहां पे दस हजार नहीं दिखाना चाहिए, इसको कितना दिखाना चाहिए इस स्टॉक को, आठ हजार। अब इसके बैलेंस शीट में कोई गड़बड़ी नहीं है, पहले समझिए। लेकिन सामने वाले पार्टी तो ये थोड़ी बोलेगा कि भाई तेरे से ही खरीदा था तो प्रॉफिट घटा ले, वो तो बोलेगा भैया मैंने पैसे तो दिए ही थे तेरे को, तो मैं तो दस पे वैल्यूएशन कर रहा हूं। बोलेगा ठीक है तेरे स्टॉक को मैं दस पे तो खरीदूंगा ही, क्योंकि कंपनी जब खरीदेंगे तो ये मैटर नहीं करता कि क्या है, लेकिन कहीं ना कहीं ये फील कर रहा है कि मैं दो हजार इसको एक्स्ट्रा दे रहा हूं। तो ऐसे सिचुएशन में जब इसको दो हजार एक्स्ट्रा दे रहा है तो ये एक जर्नल एंट्री करेगा। क्या जर्नल एंट्री करेगा साहब? ये करेगा कि मैंने इसका स्टॉक महंगा खरीद रखा है, इसने अपना स्टॉक को क्या करा, कम कर दिया, डाउन कर दिया, तो स्टॉक कम करेगा तो टू स्टॉक अकाउंट हो जाएगा, टू स्टॉक अकाउंट हो जाएगा दो हजार से, लेकिन एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ा, that is क्या हो जाएगा, गुडविल अकाउंट। जब भी पैसा किसी को एक्स्ट्रा देते हैं ना तो वहां पे हमारा इंटेंशन यही होता है कि भाई साहब वो क्या रहा होगा, गुडविल। देखिए समझ में आई बात आपको, पूरी कहानी समझ में आ रही है? तो इस टॉपिक को बोलते हैं अनरियलाइज्ड स्टॉक।
अब यहाँ मुद्दे की बात है, अनरियलाइज्ड स्टॉक में समस्या कब आ जाता है। मैंने वैसे हालाँकि मैं कई बार इस बातों को बता चुका हूँ कि ये 20% ऑन सेल है, ऐसा भी पॉसिबल होता कि ये 20% ऑन कॉस्ट कह देता, ठीक है ना। तो यहाँ पे सिचुएशन में चार ही सिचुएशन बन सकते हैं। अगर 20% ऑन सेल कहता, अगर मान लो सपोज मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अगर ये कहता 20% ऑन कॉस्ट या 25% ऑन कॉस्ट, 25% ऑन कॉस्ट, तो ये तो है, ये आप बताइए, आपको तो गिवन ये वाला प्राइस है ना, तो ये तो सेलिंग प्राइस है, और ये बोल रहा है 20% किस, 25% किस पे, कॉस्ट पे। तो ऐसे सिचुएशन में हम लेट कर लेते हैं और उसको हम बड़े सादा आराम से सॉल्व कर सकते हैं। सेल्स जो होता है ना, वो क्या होता है हमारा, कॉस्ट प्लस में प्रॉफिट। और इसको अगर मुद्दे को देखें तो सेल्स हमें पता है, कॉस्ट नहीं पता, और इसी के ऊपर प्रॉफिट है तो कॉस्ट एक्स बाई फोर हो जाएगा। इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो एक्स का वैल्यू जो है आ जाएगा, ठीक है ना। यानी आपका कॉस्ट पे दे रखा है तो क्या करना है, सेल्स पे क्या दे रखा है। आपका सेमेस्टर वन में भी था ये पॉइंट, फाइनल अकाउंट में आपने पढ़ा होगा जहाँ कराया था। और कुछ एक स्पेसिफाई परसेंटेज होता है जो कि हर बार एग्जामिनर पूछता है, जैसे कि 25%, 20%, और ब्रांच अकाउंट में तो बड़ा सारा था इसमें पॉइंट। ब्रांच अकाउंट अगर आपने करा है सेमेस्टर वन में तो ब्रांच अकाउंट के अंदर यही पॉइंट ही था कि वो उसको भेज रहा है। एनीवेज वो वहाँ की बात थी, ये यहाँ की बात है। तो अगर आपको पहले मेरा मुद्दे की बात है कि इस तरीके के सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जाए, तो इस जर्नल एंट्री से किया जा सकता है। इसका उल्टा भी हो सकता है। उल्टा क्या हो सकता है, क्या पता इसने इसको बेचा हो, पॉसिबिलिटी है, ठीक है ना। पहले यहाँ तक समझ में आ गया ये, दूसरे वाला करके मैं उलझाना नहीं चाहता, जो जो समझ में आता जा रहा है ना तो मेरे लिए वही कामयाबी है कि इस चैप्टर को समझ में आ रहा है और फटाफट कर देंगे। बच्चे ने बता दिया सर 125% इक्वल टू 10,000, बिल्कुल ठीक जवाब है, ऐसे भी किया जा सकता है। एक्स बाई फोर क्यों, एक्स बाई फोर पच्चीस परसेंट अगर एक्स का निकालेंगे तो एक्स बाई फोर बन जाता है, और दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। तो ये क्या था हमारा अनरियलाइज प्रॉफिट। एक और एडजस्टमेंट, इसका हम दूसरा एस्पेक्ट भी करेंगे, कॉमन डेप्ट।
सर कॉमन डेप्ट क्या होता है? एक्स, ये मैं एडजस्टमेंट समझा रहा हूं एक तरीके से, एक्स लिमिटेड और एक मान लीजिए है वाई लिमिटेड, दो कंपनी है। सर जब दो कंपनी है, एक एक्स लिमिटेड एक वाई लिमिटेड, हुआ ये कि कुछ सामान कई बार ऐसा होता है कि हमारा सेम सेलर भी होता है और सेम बायर, मतलब एक ही पर्सन है ना, वो दो भूमिका निभाता है। अगर एक ही पर्सन की बात करें तो वो दो रोल प्ले करता है। ये लीजिए, अब इसने क्या करा है, दो रोल कैसे प्ले करता है, मान लेते हैं ये दो रोल प्ले करवा देते हैं। चलिए मैं एग्जाम्पल लेता हूं, जैसे मान लो हम सेम पर्सन को बेचते भी हैं और सेम पर्सन से हम खरीदते भी हैं। सर मतलब उसी को बेच के उसी से खरीदना, हम सारा गुड्स नहीं लेकिन फिर भी गुड्स हम ऐसा करते हैं कि उसी व्यक्ति को हम बेच रहे हैं और उसी व्यक्ति को हम क्या खरीद कर रहे हैं, खरीद रहे हैं। सपोज करते हैं एक स्टील बनाने की कंपनी है, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, स्टील बनाने की कंपनी है, और मान लेते हैं एक एग्जाम्पल हम टाटा मोटर है। टाटा मोटर का कोई कामकाज किसी को बता सकता है क्या, कोई आइडिया है? टाटा मोटर का काम क्या है? गाड़ी बनाना, ट्रक बनाना, यही काम है इसका। और स्टील बनाने की कंपनी का काम क्या है बताओ? स्टील बनाने का कंपनी स्टील बनाना। जो टाटा मोटर ये जो कि कार बना रहा है, इस कार के अंदर स्टील यूज होगा या नहीं होगा? होगा। तो इसने क्या करा, इस कंपनी से स्टील खरीद लिया, मान लेते हैं खरीद लिया पांच लाख रुपए का, समझ रहे हो? तो ये जो टाटा मोटर है, टाटा मोटर क्या कहेगा, टाटा मोटर कहेगा कि मेरा क्रेडिटर है, उधार खरीदा है, क्रेडिटर है कितने का, पांच लाख रुपए का, और पेमेंट किसको करना है, मान लेते हैं इसका नाम ही रख देते हैं स्टील लिमिटेड, ठीक है। पेमेंट किसको करना है? स्टील लिमिटेड। यहां तक समझ में आ रहा है कहानी आपको? अब मान लेते हैं स्टील लिमिटेड, ऐसा तो नहीं है कि ये पैदल चलेगा, इसको भी कार की जरूरत पड़ेगी कभी ना कभी, इसको कार की रिक्वायरमेंट है। इसने सोचा यार कार की जरूरत है, और इसने सोचा एक काम करते हैं कि एक छोटी सी कार देख लेते हैं, नैनो कार देख लेते हैं। बोला ज्यादा बड़ी कार का क्या करना, अकेले आना है अकेले जाना है, तो एक नैनो कार ले लिया जाए। अब नैनो कार इस ये किससे खरीदेगा? टाटा ही बनाती है नैनो, और कोई कंपनी तो बना नहीं रही। तो इसने क्या करा, इस कंपनी से कार खरीद लिया नैनो, दैट इज इसकी कॉस्ट एक लाख रुपए। इसकी कॉस्ट क्या है? एक लाख रुपए। नाउ अब ये स्टील लिमिटेड क्या बोलेगा? स्टील लिमिटेड कहेगा कि मेरा क्रेडिटर है, मुझे पैसे देने हैं एक लाख रुपए, समझ रहे हो? यानी इसको इससे पैसे लेने हैं, सॉरी पैसे देने हैं, और इसको इसको पैसे देने हैं। यानी मैं अभी क्रेडिटर क्रेडिटर के पॉइंट से लेके चल रहा हूं। अब अगर आप डेटर वाले पॉइंट से लेके चलेंगे तो सेम कहानी होगा। इसको इससे पैसे लेने हैं तो इसके लिए डेटर कितना होगा? पांच लाख। और इसको भी इससे पैसे लेने हैं तो इसके लिए डेटर कितना होगा? एक लाख। चाहे डेटर हो चाहे क्रेडिटर हो, ऐसा पॉसिबिलिटी बना जा सकता है। जब ऐसा पॉसिबिलिटी हो जाता है तो इसके अंदर हमें एक कॉमन अमाउंट निकालना पड़ता है कि कॉमन अमाउंट आपस में क्या ट्रेवल हो रहा है यहाँ पे। तो कॉमन अमाउंट हमेशा जो दोनों में से कम होता है वही यहाँ पे सेटलमेंट होने के लिए तैयार रहता है। तो हमारे पास दो अमाउंट है, पांच लाख और एक लाख, तो इसमें से लोअर अमाउंट क्या है हमारा? एक लाख, तो यही दोनों सेटल होगा। अब सिंपल सी बात है, टाटा क्या करेगा, पैसे लेके जाएगा, बोलेगा ले भाई पांच लाख, और ये पैसे अपने पास लेके आएगा, बोलेगा ले भाई एक लाख। इसके पास पांच लाख पहुंच गए, इसके पास एक लाख पहुंच गए। या फिर टाटा ऐसा भी कर सकता है, देख भाई मैं तुझे चार लाख रुपए दे रहा हूं और जो तुझे एक लाख रुपए मुझे देने थे और मुझे जो एक लाख रुपए बचे हुए देने हैं वो आपस में क्या हो गए, बराबर हो गए, तो इसको कॉमन डेट की कैटेगरी में रखें। समझ में आई बात आपको? तो सेम अगर इस कंपनी के अंदर मैं बोलूं कि इसने इस कंपनी को सोल्ड किया है, सोल्ड किया है, या परचेज से ले लेते हैं, परचेज से एग्जांपल स्टार्ट किया, परचेज और सोल्ड दोनों कर लेंगे। पहले हम परचेज की बात कर लेते हैं। इसने परचेज किया, एरो देखिए, इसने किससे खरीदा, इससे खरीदा, कितने का खरीदा साहब, पचास हजार का। सर इसने भी इससे खरीदा है, सर इसने भी इससे खरीदा है, परचेज किया इसने बीस हजार का। तो जब ये कंपनी बायर बनेगी और ये कंपनी सेलर बनेगी तो ऐसे सिचुएशन में होगा क्या, ऐसे सिचुएशन में इसके सारे एसेट्स मेरे, इसके सारे लाइबिलिटी भी मेरे। तो जब ये बैलेंस शीट बनाएगा अपना, जब ये अपना बैलेंस शीट बना रहा होगा तो ये अपने बैलेंस शीट में ट्रांजैक्शन शो कर रहा होगा। सेम ऐसे जब ये अपना बैलेंस शीट बना रहा होगा तो ये भी ट्रांजैक्शन शो कर रहा होगा। ये अपने बैलेंस शीट में लिख रहा होगा कि मेरा क्रेडिटर है पचास हजार का, और यही लिख रहा होगा कि मेरा डेटर है बीस हजार का। ऐसे ही कर रहा होगा ना, क्योंकि भाई इसने सामान खरीदा है तो इसने सामान बेचा भी है। अब बताओ इसने कितना सामान बेचा है, इसने सोल्ड कितना किया है, इसने सोल्ड किया है। भाई जब ये बीस से बीस खरीद रहा है तो ये बेच भी तो रहा है, क्योंकि इसने इसको उधार माल बेचा हुआ है, इसने खरीदा हुआ है तो डेटर में शो करेगा। और इसने कितना बेचा है, इसने कितना बेचा है साहब, इसने बेचा है पचास हजार का। ये अपने बैलेंस शीट में शो करेगा कि मुझे भाई उसको देना है, मेरे लिए क्रेडिटर है। क्रेडिटर कितने का है, दस बीस हजार, और मुझे पैसे लेने हैं, मेरा डेटर कितने का है। कुछ ये कहानी बन रही होगी, ठीक है। अब सपोज करो पहले से इसके पास क्रेडिटर है, ये तो इन दोनों की ट्रांजैक्शन है, क्या इसका पहले कोई क्रेडिटर नहीं होगा ना, पांच लाख है, और इसके पास भी पहले से क्रेडिटर है और मान लेते हैं दो लाख है। अब जब मैं ये कंपनी खरीदूंगा तो इसका जो भी क्रेडिटर है, इसका जो भी क्रेडिटर है, ये क्रेडिटर किसके हो जाएंगे, बायर के बुक्स में आ जाएंगे लाइबिलिटी साइड में। तो जब ये क्रेडिटर होगा तो इसके अंदर ये क्या पाया, पाएगा कि यार ये बीस हजार तो मुझे ही देने हैं, बीस हजार तो मुझे ही देने हैं और मुझे ही देने हैं। यही होगा ना कि ये बीस हजार मुझे इसको देने और किसको देने, जब खरीदने के बाद अब मुझे तो ये फायदा तो हुआ नहीं कोई कि मैं बोलूं कि मुझे ही पेमेंट करना है। तो यहां पे क्या करना पड़ेगा इसको, ये बीस हजार रुपए की एंट्री क्या करनी पड़ेगी, कैंसिल।
और सेम अगर डेटर को इसके एक्वायर करेगा तो डेटर में भी यही कहानी आएगा। तो जब कॉमन डेटर या कॉमन क्रेडिटर होता है ना, वैसे कॉमन डेट होता है, तो डेट के केस के अंदर हमारा क्रेडिटर और डेटर दोनों रिड्यूस हो जाता है। कैसे रिड्यूस होगा दोनों? अब मैं इसके डेटर को भी इसके अंदर ऐड, देखो यहाँ पे मैंने क्या कर रखा है कि बीस हजार रुपये मुझे देने हैं और यहाँ कह रहा हूं कि बीस हजार मुझे उससे लेने हैं, तो ये कैंसिल आउट हो गया, कैंसिल आउट हो गया ये। अब ये बीस हजार रुपये मुझे लेना था तो मेरा डेटर घट जाएगा खुद का कंपनी का, और क्रेडिटर भी घट जाएगा क्योंकि ये क्रेडिटर अब मेरे ही है तो मेरे क्रेडिटर भी घट जाएगा। तो जनरल एंट्री क्या होना चाहिए, मेरा डेटर भी घट रहा है साहब, मेरा क्रेडिटर भी घट रहा है, तो क्या होना चाहिए, क्रेडिटर टू, समझ रहे हो, यही होगा। अब दूसरा एस्पेक्ट देखते हैं। अब जब हमने इसका सारा लाइबिलिटी लिया तो इसका एसेट्स भी ले लेंगे हम, समझ रहे हो। अब मैं इसके एसेट्स को भी नहीं छोड़ूंगा, मैं इसके एसेट्स को भी ले लूंगा, और मैंने ये एसेट्स ले लिया। अब मैं बोल रहा हूं ये मेरा एसेट्स है, लेकिन आप ध्यान से देखो ये मेरा एसेट्स तो है, लेकिन भाई साहब इस एसेट्स का पैसा लेने चलते हैं। अगर ये मेरा एसेट्स है तो मेरे पास पैसा भी आना चाहिए। अब ये कंपनी इस पैसे को लेने के लिए किसके पास जाएगी, खुद के पास ही आ जाएगी। इसका मतलब ये भी मामला थोड़ा सा खराब हो गया, कॉमन डेट वाली बात हो गई यहां पे भी कि भैया ये पचास हजार का पैसा इसको तो कभी मिलेगा नहीं, इसको खत्म करो, और जो मेरे पास लाइबिलिटी में शो हो रहा है इसको भी खत्म करो, है कि नहीं। तो यहां पे भी क्या होगा, डेटर हमारा क्या हो जाएगा, क्रेडिट और क्रेडिटर, चाहे आपका डेटर हो चाहे बीपी हो, इसी हिसाब से होगा, चाहे बी आर बीपी का सेटलमेंट हो, बात तो एक ही है, डेटर और बी आर बीपी थोड़ा सा फर्क होता है बस, ठीक है। तो इस टॉपिक को क्या बोलेंगे, कॉमन डेट। कॉमन डेट के केस में हमेशा क्या होगा, हमारा जो अमाउंट लोअर होगा वो सेटलमेंट में हो जाएगा और हमारा क्रेडिटर डेबिट हो जाएगा और डेटर क्या हो जाएगा, हमेशा कम हो जाएगा। तो ये है हमारा किसकी एंट्री, कॉमन डेट का। जब हम उसके एसेट्स को एक्वायर करेंगे ना, तो ऐसा नहीं है कि इस एसेट्स को लेंगे नहीं, बोलेंगे लेंगे एसेट्स को, उसके बाद एक जनरल एंट्री करके उसको हम क्या करेंगे, उसको रेक्टिफाई कर देंगे, ठीक है ना। क्योंकि मैंने इसके एसेट्स को तो ले लिया, लेकिन बाद में एक जनरल एंट्री करके वो एसेट्स अब मेरा बन चुका है, तो मैं अपने एसेट्स को क्या कर दूंगा, रिड्यूस कर दूंगा। समझ में आई बात आपको? तो ये था हमारा क्या, कॉमन डेट। ऐसे इन्वेस्टमेंट भी होता है, तो एक सवाल हम देख लेते हैं, और इस सवाल के अंदर ये दोनों शब्द इस्तेमाल किए गए हैं। दोनों शब्द कौन से इस्तेमाल किए गए हैं आप देखिए क्या कहता है, या पूरा हम सवाल कर लेते हैं एक बार। अभी हम बुक्स ऑफ बायर ही करते हैं, बुक्स ऑफ बायर का ये नीचे लिखा हुआ नहीं है, बायर का बुक बना लेते हैं, ये किताब का ही क्वेश्चन है और एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो हम books of buyer, books of buyer में हमें क्या-क्या करना चाहिए, रूल क्या याद रखना चाहिए। सर सबसे पहले ना आप क्या करो, परचेज कंसिडरेशन निकालो सर, फिर आप क्या करो, जर्नल कर लो उसके एसेट्स को लेने का, फिर आप क्या करो, नई बैलेंस शीट। यही काम है बुक्स ऑफ बायर में। सेलर की बुक की अभी चर्चा ही नहीं कर रहा, एक बार और बायर की बुक एक हो जाए जिससे आपको थोड़ी आसानी और थोड़ा कंसेप्चुअल क्लियरिटी मिल जाए, फिर सेलर की बुक भी कर लेंगे। चलिए सर, तो पीसी निकालने के लिए क्या कहता है, आप अपने समझदारी से बताइएगा। सर पीसी निकालने के लिए सर शॉर्ट नोट नीचे राइट कर दीजिए, अभी मैं सारा दे दूँगा, आप बताइए पीसी समझदारी क्या कहता है। कहता है Beta limited take over Alpha limited. भाई बीटा लिमिटेड टेक ओवर, अब ये बात ध्यान रखिएगा, कई बार कहता है Beta limited take over by Alpha limited, तो इसका मतलब अल्फा लिमिटेड बायर हो गया, समझे बात। कई बार ऐसे शब्द यूज करेगा। अब आप पहले तो जब भी क्वेश्चन हो ना तो पहले अपने दिमाग में सेट कर लीजिए कौन बायर है कौन सेलर है। तो भैया ये क्या है, यही है ना पक्का, और ये क्या है, ताकि हमें पता हो कि किसके एसेट्स को लेना है। पता चला आपने उल्टा सोच लिया और अपने एसेट्स को खुद ही खरीदे जा रहे हो, फिर पूरा ही गलत हो जाएगा। अगर आपने गलत सोच लिया तो क्या करोगे, अगर पता आपने सोच लिया अल्फा लिमिटेड बीटा को खरीद रहा है, आप उठा के सारे अल्फा लिमिटेड के एसेट्स को खरीद लोगे, वो पूरा ही गलत हो जाएगा। तो आपको पहले ये क्लियर होना चाहिए, ठीक है ना। अब सवाल में क्या कह रहा है, कह रहा है following terms, Beta limited discharge purchase consideration as under, यानी सीधा परचेज कंसिडरेशन को डिस्चार्ज करने की बात कर रहे हैं। कह रहा है वो कि हम उसे दस हजार इक्विटी शेयर सौ रुपए वाले दे देंगे और एट अ प्रीमियम पांच percent equity share holder Alpha limited. कहता है अल्फा लिमिटेड के जो मर्जी भी इक्विटी शेयर रहे थे हमें उससे कोई मतलब नहीं है, हम इसको उठा के दस हजार शेयर दे देंगे। यानी साहब कहने का मतलब है, कहने का मतलब है इसका, आपको ये पता चल गया कि उसको कितने इक्विटी देना है। तो आप ध्यान से सोचोगे तो कौन सा मेथड है यहाँ पे, पेमेंट की बात कर रहा है तो पेमेंट मेथड ही लग गया। इसने कहा कि मैं उसे इक्विटी शेयर कैपिटल दे दूँगा, और कितने दूँगा साहब, मैं दस हजार इक्विटी शेयर कैपिटल दे दूँगा गुना में भाई दस हजार पाँच परसेंट सौ वाले, और वो भी पाँच परसेंट प्रीमियम पे दूँगा। इसका मतलब एक सौ पाँच रुपए का उसको एक शेयर दिया जाएगा। अल्टीमेटली उसका वैल्यू अगर निकाला जाए तो कितने बन जाएँगे, उसका वैल्यू निकाला जाए तो कितने बन जाएँगे, दस हजार इंटू एक सौ पाँच, दस लाख पचास हजार इक्विटी के रूप में मिल गया उसे। आगे कहता है इशू भी करूंगा मैं उसे प्रेफरेंस शेयर ऑफ सौ रुपए का एक at par discharge of the preference share holder Alpha limited. समझिएगा, बोला मैं उसे आठ परसेंट प्रेफरेंस शेयर इशू कर दूंगा और इशू जो करूंगा वो करूंगा एट पार, लेकिन जो उसका डिस्चार्ज करूंगा ना, मैंने बोला भाई शेयर होल्डर अल्फा लिमिटेड तुम पहले आ जाओ, तुम्हें कितने पैसे देने हैं। तो अल्फा लिमिटेड को जब बुलाया तो उसने बोला जी मेरे एक चार पचास देने हैं, मेरे चार पचास दीजिए। मैंने बोला तुम्हें चार पचास नहीं देंगे, थोड़ा प्रीमियम करके दे देंगे, यानी तुम्हें हम जो रिटर्न करेंगे वो दस परसेंट प्रीमियम पे करेंगे। तो इसका मतलब सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल जो इसे मिलेगा वो क्या मिलेगा सर, चार लाख पचास हजार पे पैंतालीस हजार रुपए का प्रीमियम हो जाएगा दस परसेंट, तो चार पचास तो देना ही था, प्लस उसे पैंतालीस हजार प्रीमियम भी हो जाएगा दस परसेंट, दैट इज आपका हो जाएगा चार लाख पचानवे हजार। समझ में आई बात आपको? आगे कहता है बस दो बात है, debenture holder Alpha equivalent number, तो डिबेंचर तो कहीं से कहीं हमारा परचेज कंसिडरेशन का पार्ट नहीं होता, तो दो ही बातें हैं यहाँ पे, और पैसा वैसा लेन देन कर नहीं रहा है ऐसा, यहाँ पे कैश होता तो कैश को भी ले लिया जाता, बट सवाल के अंदर कहीं कैश के बारे में बोला नहीं गया है। पहले ये देखो समझ में आया, पीसी निकल जाएगा तो निकाल लेते हैं। चलिए पीसी निकालिए, दस और चार पंद्रह लाख पैंतालीस हजार का पीसी आ गया। समझे बात? यहां तक किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी? ठीक है, जर्नल एंट्री पे आ जाए, पहला काम डन। अब आ जाइए जर्नल। जर्नल में पहली जर्नल एंट्री मैंने क्या सिखाया था, बिजनेस परचेज टू लिक्विडेटर, ठीक है ना, बिजनेस परचेज टू लिक्विडेटर। तो फर्स्ट जर्नल एंट्री करने जा रहा हूं मैं, बिजनेस परचेज अकाउंट डेबिट। यहां कंपनी का नाम भी लिख सकते हो, Alpha limited business purchase to liquidator, liquidator account. और इसके अंदर किससे एंट्री करते थे हम, अमाउंट क्या इस्तेमाल करते थे, पीसी इस्तेमाल करते थे, दैट इज पीसी कितना है, पंद्रह पैंतालीस, पंद्रह पैंतालीस, ठीक है। सर दूसरी एंट्री क्या होता था, उसके एसेट्स वेसेट्स ले लो सब, खाली कर दो इस कंपनी को, एसेट्स वेसेट्स सब निकाल लो, लाइबिलिटी वाइबिलिटी। लेकिन हमें समझना पड़ेगा भाई साहब कि इसके एसेट्स को किस वैल्यू पे बोल रहा है लेने को या देने को, वो सवाल बताएगा आपको। तो एक बार हम पढ़ लेते हैं। डिबेंचर होल्डर को तो डिस्चार्ज करेंगे तो इसका तो कोई रोल ही नहीं है, सारे डिबेंचर ले लेंगे। Sundry debtor of Alpha Limited include पच्चीस हजार being due from Alpha Limited, मतलब कहता है जो अल्फा लिमिटेड के डेटर पच्चीस हजार रुपए है वही अल्फा लिमिटेड के क्रेडिटर भी है, मतलब कॉमन डेट वाली बात आ गई है यहाँ पे। अभी कहता है bills payable of Alpha Limited include सात हजार रुपए, bills accepted in favour of Beta Limited but the bills receivable Beta Limited पांच हजार only being to the amount bills due on Alpha Limited. यानी सर यहाँ पे बात आ गई बिल्स पेबल और बिल्स रिसीवेबल की। तो कहता है कि बिल्स पेबल सात का था, उसमें जुड़ा हुआ था और उसमें पांच का जुड़ा हुआ था, तो जो सेटलमेंट की बात आएगी सर वो सर लोअर अमाउंट आएगा जो कि पांच हजार का है। तो इसका भी हमारे जनरल एंट्री से बाद में करेंगे बायर के बुक्स में, अभी तो एक्वायरिंग में तो कोई काम नहीं है। कहता है stock of Beta Limited include thirty thousand worth goods purchase from Alpha Limited और which was the made profit पच्चीस परसेंट, अभी करा था हमने, यानी जो आपस में सामान खरीदे गए हैं एक दूसरे को ही प्रॉफिट पे बेच लिया गया है, कितना कितना बेचा है वो देख लेंगे। कहता है स्टेचुरी रिजर्व जो भी हो उसे मेंटेन कर दीजिए, जो triple A amalgamation adjustment account debit to statutory reserve बोला था, तो सवाल में देखेंगे स्टेचुरी रिजर्व हमें गिवन है, ठीक है। यानी सर इसमें सवाल में बात की बातें बताई गई है, तो इसका मतलब इसके सारे के सारे एसेट्स नॉर्मल वैल्यू पे खरीदे जाने चाहिए और सारे लाइबिलिटी नॉर्मल वैल्यू पे खरीदे जाने चाहिए, और इन दोनों तीनों के एक एडजस्टमेंट एंट्री मार देंगे जिससे कि अकाउंट हमारा क्लियर हो जाएगा। तो हम सारे एसेट्स को ले लेते हैं। पहले क्या लेंगे भैया, गुडविल अकाउंट डेबिट, फिर क्या लेंगे भाई साहब, कितने का लेंगे गुडविल। अब गुडविल के बाद प्रेमिसेस, प्रेमिसेस कितना लेंगे बताते जाइएगा अमाउंट, और सही सही अमाउंट बताइएगा। प्लांट एंड मशीनरी कितने, सर चार लाख अस्सी हजार। कंप्यूटर एक लाख बीस हजार। स्टॉक अकाउंट डेबिट कितने, स्टॉक के बाद और क्या है, डेटर कितने? एक लाख सर एक दस। डेटर के बाद बी आर कितने? तीस हजार। बैंक बारह हजार। और बस, चलो इसको थोड़ा ऊपर करते हैं। एसेट्स तो ले लिया, लाइबिलिटी ले लेते हैं। थोड़ा इसे स्मॉल कर दिया जाए, इसे क्लीन कर देंगे, जब दोबारा करेंगे तो समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए सर, अब टू टू डिबेंचर परसेंटेज लिखना है, मैं लिखना भूल गया कितने थे, टेन परसेंट। पहले देखते हैं, ये तो नहीं लिया जाएगा, ये भी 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 नहीं लिया जाएगा, ये लिया जाएगा, लेकिन हम सबसे लास्ट में कर लेंगे। अब पहले डिबेंचर लेंगे, दैट इज डेढ़ लाख। क्रेडिटर पिछहत्तर हजार, बिल्स पेबल पच्चीस हजार। ठीक है, ठीक ठाक चल रहा है। और लास्ट में कर देंगे टू पीसी। अब आपका काम फटाफट से बता दीजिए डिफरेंस कहाँ है, जल्दी बताइए डिफरेंस कहाँ है। बैलेंस शीट में इक्विटी शेयर का कुछ नहीं करना, वो जब हम नई बैलेंस शीट बनाएंगे तो पता चलेगा क्या आ रहा है, बताइए। एक लाख तिरपन, डेबिट क्रेडिट सर साठ हजार, छः पचास, चार अस्सी, एक बीस, एक अस्सी, एक अस्सी, सोलह बयालीस आ रहा है।
सर एक लाख तिरपन हजार डेबिट साइड में कमी पड़ रही है, तो क्या बोले इसको, क्या नाम दें बताओ, इस बैलेंस को क्या बोले? पहले से गुडविल, एक और गुडविल, गुडविल ही चलो लिख देते हैं। वैसे आप मर्ज करके इसको लिख सकते हो, ठीक है ना। सही से एक बार आप भी क्या पता क्रेडिट, क्रेडिट में तो आएगा नहीं, दोनों चीजें होंगी नहीं। चलिए सर दूसरी एंट्री में बताइए डाउट। बच्चों ने बताया एक तिरपन गुडविल, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। आप इस गुडविल को मर्ज करके भी लिख सकते हैं, एक तिरपन और साठ जो कि हमारा बन जाता है दो लाख, आ, तेरह हजार रुपये, उसे आप लिख सकते हो ऐसे। बाकी अलग अलग लिख दोगे कोई बुराई नहीं है। अगली एंट्री क्या होगी बताइए, अगली एंट्री बताइए। हम क्या करेंगे, उसके पीसी को डिस्चार्ज, पीसी को डिस्चार्ज करेंगे ना। तीन ही एंट्री, तीन चार एंट्री है वो भी याद नहीं है बताओ। अगले पेज पे कर ले गुडविल को, आ, पीसी को डिस्चार्ज। आ, चलो आ जाओ भाई साहब, पीसी को डिस्चार्ज किया जाए। पीसी को डिस्चार्ज करेंगे कैसे, लिक्विडेटर अकाउंट डेबिट है ना, और टू क्या क्या दिया उसको, इक्विटी शेयर कैपिटल और टू प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। अब इक्विटी शेयर कैपिटल अगर ध्यान से देखो ना तो भाई साहब दस हजार दिए हैं और गुणा में सौ, तो दस हजार इंटू में सौ, पहले लिक्विडेटर तो लिख ले पंद्रह लाख, दस हजार इंटू में सौ दस लाख। अब प्रेफरेंस शेयर को देखो फर्क है, बच्चे बोलेंगे सर इसका भी तो प्रीमियम होगा। नहीं भाई साहब, प्रेफरेंस शेयर मैंने प्रीमियम पे दिया ही नहीं है, प्रेफरेंस शेयर मैंने प्रीमियम पे लिया है। देखिए इशू कर दिया प्रेफरेंस शेयर ईच एट, समझते हैं इस एट पार का मतलब, मैंने जो दिया है वो एट पार दिया है, और बदले में डिस्चार्ज मतलब मैं आपको दूँगा आपके प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दस परसेंट प्रीमियम, यानी आपसे एक्स्ट्रा लिया है, तो मेरे प्रीमियम पे तो कुछ बेचा ही नहीं है। तो जब प्रीमियम पे नहीं बेचा तो प्रेफरेंस शेयर कितना आएगा बताओ मुझे, यहाँ पे बताओ प्रेफरेंस शेयर में कितना आएगा, चार लाख ये यहाँ से आया। आप सिंपल सी बात समझिए, इस कंपनी ने इसको प्रेफरेंस शेयर दिए कि नहीं दिए? कितने रुपए के दिए? बोल रहे भाई चार पचानवे के दिए। अगर ये कंपनी इसको चार पचास का देता तो पीसी भी यही रहता ना। दिमाग लगाओ, थोड़ा सा बस डीपली सोचना है। इस कंपनी ने बोला, भाई, तेरे प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मैं पेमेंट करूँगा, बुला ले। मैंने, इसने बोला, मेरा प्रेफरेंस शेयर ये है। बोला, ठीक है, दस परसेंट एक्स्ट्रा करके पे करके खत्म करते हैं। तो अब इशू कौन कर रहा है शेयर? ये कर रहा है ना इशू, बीटा लिमिटेड कर रहा है। तो बीटा लिमिटेड उसको चार पचास ही दे दे तो क्या एक्स्ट्रा दिया? उसको कितना देगा? चार लाख पिचानवे। समझे बात आप? देख लो। हाँ बैलेंस शीट में तो मर्ज करके शो करेंगे, अभी देख लो, यहाँ तक समझ में आ रही है बात आपको? और सिक्योरिटी प्रीमियम में ऐसे था, भाई इधर आ तू, तेरे को दस हजार शेयर दे रहे हैं, ये कहता है तेरे को दस हजार शेयर दे रहे हैं, फेस वैल्यू ये है, और उस पर मैं प्रीमियम भी लूँगा तुझसे। क्या प्रेफरेंस शेयर में ऐसे बोला कि उस पर मैं प्रीमियम लूँगा? प्रेफरेंस शेयर पे बोला मैं प्रीमियम दूँगा। दोनों वर्ड में बहुत फर्क है। जब मैं प्रीमियम लूँगा तेरे से तो मैं सिक्योरिटी प्रीमियम की एंट्री करूँगा, क्योंकि आप शेयर कैपिटल में याद करो सिक्योरिटी प्रीमियम क्रेडिट तब होता था जब प्रीमियम लिया जाता था, ठीक है ना। तो अब सिक्योरिटी प्रीमियम में बता सकते हो कितना अमाउंट आएगा? कितने? पचास हजार। डिफरेंस तो नहीं ले लिया ना? ये आया है साहब ऐसे पांच रुपए का प्रीमियम इक्विटी शेयर वाला, ये सर ऐसे आया है सौ रुपए, और ये सर ऐसे आया है उनचास सौ पचास गुणा में सौ करके इसको दिया गया, ठीक है। बताइए कोई दिक्कत? मैंने उसके सारे एसेट्स ले लिए, मैंने उसके सारे लाइबिलिटी ले लिए और सारी एंट्री भी कर दिया। अब बाद में हमें क्या पता चला, एडजस्टमेंट में क्या कहता है कि भाई तूने एसेट्स तो ले लिए, अब सुन ले मेरी बात, उसका जो डिबेंचर होल्डर है उसको ले लिया तूने, ठीक है, अब इसे सेम डिबेंचर अपनी कंपनी का दे दे इसको। तो हम क्या करेंगे भाई, मेरी कंपनी का डिबेंचर दे देंगे। तो अब एक एंट्री करना पड़ेगा, ये जो डिबेंचर अभी मेरे पास है वो अभी उसकी कंपनी का है मेरे पास, जो कि इस एंट्री के अंदर दिख रहा है। ये डिबेंचर किसकी कंपनी का है? सामने वाली कंपनी का, मतलब कि सेलर कंपनी का है ये। और सेलर कंपनी से अमाउंट उठा के लिखा है, देखो आप कहाँ से अमाउंट उठाया आपने, सेलर कंपनी से अमाउंट लिखा है, उस बेचारे के तो चौरासी हजार ही है। तो अब आ जाते हैं, चलो तो एंट्री क्या करेंगे भाई साहब, सेलर कंपनी का डिबेंचर मेरा बन गया तो उसको खत्म करो। तो सेलर कंपनी कौन था हमारा, अल्फा लिमिटेड। तो ए लिमिटेड का डिबेंचर अकाउंट डेबिट, कितने का? डेढ़ लाख। और इसे दे दो कौन सा लिमिटेड का डिबेंचर, बी लिमिटेड का, बीटा लिमिटेड है, या सिर्फ डिबेंचर भी लिखोगे तो चलेगा, एग्जामिनर समझ जाएगा, और उसे बीइंग में लिख दोगे कि इसने डिबेंचर ऐसे डिस्चार्ज किया है। अब कोई बच्चा ये ना सोचे बीइंग कैसे लिखेंगे, भाई बीइंग तो आप, आप लिख ही सकते हो, है ना, इतने का तो बीइंग लग, पिछली क्लास में लिखवा दिया था, अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते, इसका लिखवा चुका हूं और इसका भी नहीं लिखवाया तो लिखवा देता हूं। Being debenture discharge by Beta limited, बस सिंपल, ठीक है ना। अब आगे कहानी देखते हैं क्या कहता है। चलो भाई साहब, मतलब ये भी डन कर दिया, ये भी डन कर दिया, ये भी डन हो गया और ये भी डन हो गया। अब आ जाते हैं, कहता है डेटर ऑफ अल्फा लिमिटेड, यानी इसका जो डेटर है जो हमने लिया है, इंक्लूड पच्चीस हजार being amount due from Alpha limited, और इसका जो क्रेडिटर है ड्यू फ्रॉम अल्फा लिमिटेड, यानी अल्फा लिमिटेड का जो क्रेडिटर दिख रहा है पच्चीस है यहां, तो पचहत्तर कैसे दिख रहा है आपको? हाँ बीटा ले रहे हैं। कहता है sundry debtor of Alpha limited, तो भाई साहब अल्फा लिमिटेड का जो डेटर होगा, कहां गया डेटर, इस डेटर के अंदर लेना पैसे इसे तो बीटा से ही होगा, तो बीटा का तो क्रेडिटर होगा ना। आप ऐसे सोचो ना, मैंने कहा कि मेरा जो डेटर है, मैं सेलर कंपनी हूं, मेरा जो डेटर है वो कौन है? कहता है डेटर ऑफ अल्फा लिमिटेड और being amount due from Alpha limited, यानी सेम कॉमन है। इसका जो डेटर होगा, इस ये वाली कंपनी तो क्रेडिटर बोलेगा ना, क्या ये खुद में बोल देगा मेरा डेटर और मेरी कंपनी में मैं खुद क्रेडिटर हूं? ऐसा तो नहीं होगा, दूसरी कंपनी में होगा। अब यहां पे पच्चीस हजार की बात बोली गई है, लेकिन सर यहां अमाउंट एक दस एक बीस है, भाई एक दस एक ही से थोड़ी खरीद बिक्री कर रहा होगा, ये तो टोटल अमाउंट है, लेकिन इसमें रिफ्लेक्शन अमाउंट कितना जा रहा होगा सिर्फ, तो हमें क्या करना होगा, डेटर को खत्म। अब देखो सिंपल सी बात है, हम अपने क्रेडिटर को खत्म करेंगे डेबिट करके, और जो डेटर हमने खरीद लिया है उसको भी खत्म करेंगे। तो एक जर्नल एंट्री करना होगा, बहुत सिंपल सा, क्रेडिटर, क्रेडिटर अकाउंट और टू डेटर अकाउंट, कितने रुपए, ये जब बैलेंस शीट बनाऊंगा ना तब देखना इसका इंपैक्ट वहां दिखेगा आपको। बीइंग कॉमन डेप्ट रुपीज पच्चीस हजार। अगले पॉइंट पे चले। अब बिल्स पेबल की बात कहता है, कहता है bills payable of Alpha limited, यानी अल्फा लिमिटेड का जो बिल्स पेबल है इसमें सात हजार रुपए जुड़ा हुआ है, being amount bills receivable in favour of Beta limited. इसमें सात हजार रुपए बिल्स रिसीवेबल, यानी जो इसका बिल्स रिसीवेबल है कहां गया, आइए रहा बीटा लिमिटेड, इंक्लूड पांच हजार only being amount bills due from Alpha limited, जिसमें सिर्फ पांच हजार ही जुड़ा हुआ है। यानी लेना देना देखा जाए तो दोनों में से अमाउंट जो विच एवर इज लोअर होगा उसे एडजस्टमेंट करेंगे। सिंपल सी बात याद रखना, दोनों में से अमाउंट क्या कम है, तो हम पांच हजार अपना क्रेडिटर यानी बीपी कम करने वाले हैं और पांच हजार हम अपना बीआर भी कम करने वाले हैं, क्योंकि उसका भी बीआर अब तो अपना ही हो गया और सारी चीजें तो अब मेरा ही है अब, क्योंकि ये जनरल एंट्री करने का मतलब सब कुछ मेरा है, अब तेरा कुछ बचा ही नहीं। लेकिन जो गलती से तेरा ओवर वैल्यू पे ले लिया या हमारे बीच में कोई ऐसा ट्रांजैक्शन था, वो बाद में ढूंढ ढूंढ के एक एंट्री करके उसको एडजस्टमेंट कर देंगे। तो यहां पे देखा जाए तो सात और पांच में डिफरेंस क्या है हमारा, पा-, दोनों में से लोअर क्या है पांच, तो पांच हजार रुपए से एक एंट्री कर देंगे। भैया बीपी को खत्म कर दो, BP account debit, BP account debit to BR. हमेशा क्रेडिटर खत्म होगा और डेटर भी खत्म होगा, कभी ऐसा तो नहीं हो सकता क्रेडिटर भी बढ़ जाए और डेटर, ऐसा तो होगा नहीं कभी भी। हमेशा क्रेडिटर भी खत्म होगा और डेटर भी खत्म होगा। तो डेटर खत्म करने के लिए या बीआर खत्म करने के लिए हम ये करेंगे। चलिए साहब क्या लिखें, being, being common BR and BP, या आपका जो लाइन लिख रखा था वो लाइन भी लिख सकते हो पूरा। चलिए सर ये क्या कहता है, कहता है स्टॉक ऑफ बीटा लिमिटेड। साहब बीटा लिमिटेड का स्टॉक ढूंढो, स्टॉक ये है, इंक्लूड पांच हजार ओनली बीइंग अमाउंट, नहीं कहां गया, तीस हजार रुपए इसके स्टॉक में जुड़ा हुआ है goods purchase from Alpha limited, जिसको खरीदा किसने था, इसने खरीदा था अल्फा लिमिटेड से खरीदा था। अब अल्फा लिमिटेड से जो खरीदा था और which Alpha limited made profit पच्चीस परसेंट, अल्फा लिमिटेड ने पच्चीस परसेंट किसके ऊपर कमाया था, कॉस्ट के ऊपर। अब भाई साहब जब हमने इसका अब बात करते हैं, फिर से मैं इसको एक बार फिर से क्लीन कर देता हूँ ताकि फिर से एक बार साफ साफ दिखे, क्योंकि बीच में बहुत सारा हौच पौच होने के बाद समझ में थोड़ा कम आता है। फिर से देखिए, कहता है स्टॉक ऑफ बीटा लिमिटेड, भाई साहब स्टॉक ऑफ बीटा लिमिटेड जो इंक्लूड था तीस हजार, इस स्टॉक की सबकी बात नहीं कर रहा, इसमें से मात्र तीस हजार की जो कि गड़बड़ी चल रही है। Worth goods purchase from Alpha limited, जो कि खरीदा गया था किससे, अल्फा लिमिटेड। या भाई ये तू सामान बेच रहा है इसको, जो अल्फा लिमिटेड है सामान बेच रहा है बीटा लिमिटेड। अब which Alpha limited made profit पच्चीस परसेंट, और अल्फा लिमिटेड ने क्या करा, इसको पच्चीस परसेंट कमा के बेचा। यानी भाई तू इसको बेच तो रहा है और सामान जो बेचा तूने इस पे कमाई कितनी कर ली है और किस पे किया है, और ये कॉस्ट किसके लिए, इस पे भी हम आएँगे बाद में, एक और मैं क्लास लगाऊँगा इस पे। और कॉस्ट पच्चीस परसेंट, तो इसका मतलब मुझे ये पता करना पड़ेगा जो मैंने इसको ये तीस हजार रुपए का सामान बेचा है और ये एक्चुअल था कितने का, क्योंकि ये कॉस्ट नहीं रहा, ये क्या हो गया है, क्योंकि जब ये तीस हजार इसके स्टॉक में जुड़ गया, जब ये तीस हजार इसके स्टॉक में जुड़ गया होगा तो ऑब्वियस सी बात है सेलिंग प्राइस पे जुड़ा होगा, ठीक है। तो यानी सर प्रॉफिट कितना परसेंट है यहाँ पे, पच्चीस परसेंट ऑन कॉस्ट। तो हम निकालें अगर पच्चीस परसेंट ऑन कॉस्ट कहता है, तो मैंने अभी बताया था क्योंकि ये सेलिंग प्राइस है तो एक फॉर्मूला लगा लीजिए, या बहुत सारे तरीके होते हैं इसके निकालने के, मैं सिंपल सी बात है फॉर्मूला लगा के बता देता हूँ कैसे निकालेंगे। Sales is equal to, sales is equal to cost plus profit. Sales दे रखा है साहब, कॉस्ट पता है नहीं हमें, और पच्चीस परसेंट एक्स बाई फोर, तो एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आएगा, चौबीस हजार। अगर मैं आपसे पूछूँ भैया प्रॉफिट कितना आया, ठीक है, डायरेक्टली हम बोल सकते थे कि बीस परसेंट निकाल लीजिए आप इस पे, क्योंकि कॉस्ट के ऊपर पच्चीस परसेंट सेल्स पे कितना बनता है बीस, वही मैंने करा है। तो हमारा प्रॉफिट यानी स्टॉक के अंदर गड़बड़ी कितने की है सर, स्टॉक के अंदर गड़बड़ी सिर्फ छह हजार की है, जो कि हमें हटाना है, एलिमिनेट करना है। तो जब हम छह हजार के स्टॉक को हटाएँगे तो अगेन हम उसके स्टॉक को महँगा खरीदेंगे, तो हम क्या करेंगे, एंट्री अभी बताया था, बताओ, goodwill account debit, goodwill account और टू स्टॉक को कम कर दिया जाए, क्योंकि स्टॉक तो अब वो मेरा ही है ना, स्टॉक तो किसका है अब वो, देखिए यहाँ बताया था गुडविल टू स्टॉक, बस खत्म। स्टैट्यूटरी रिजर्व को और बनाना है तो इसके लिए तो सिंपल सी एंट्री है, amalgamation adjustment account debit to statutory reserve. Sir कितना है इसका स्टैट्यूटरी रिजर्व देख लो, हमें किसका स्टैट्यूटरी रिजर्व दिखना है, सेलर कंपनी का। सेलर कौन है, ये है, तो सत्ताईस हजार। अब बनेगी इसकी बैलेंस शीट। पहले बताइए यहां तक कोई समस्या? अब बनाएंगे बैलेंस शीट। चौबीस हजार, छह हजार, सर बुक में बीटा लिमिटेड है अल्फा पहले, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पता नहीं क्या बोल रहे हैं बुक में beta limited. Sir last entry, अगर लास्ट क्लास लियो तो ये ऐसे रिजर्व बताए थे जो कि जैसे कि मैंने बताया था कि हमें कंपनी को खरीदते टाइम पे गवर्नमेंट या फिर ऐसे कुछ नॉर्म्स होते हैं रिजर्व जो कैरी फॉरवर्ड करने ही पड़ते हैं, उस रिजर्व के अंदर छेड़खानी नहीं किया जा सकता। तो उस सिचुएशन में एक एंट्री हम ये कर देते हैं, amalgamation adjustment account to statutory. क्या क्या हो सकता है, एक्सपोर्ट रिजर्व हो सकता है या फिर स्टैट्यूटरी रिजर्व। सवाल खुद ही कह देगा कि इस रिजर्व को आगे कैरी फॉरवर्ड करिए तो ये करेंगे। ये कहाँ जाएगा, हमारे जो मैंने जो कंपनी खरीदा है बीटा लिमिटेड ने, उसके ये रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर जुड़ जाएगा और यहाँ पे नॉन करंट एसेट्स के अंदर अलग से शो कर दिया जाएगा। बैलेंस शीट बनाए, और अगर मैं बैलेंस शीट की बात करूं सर, नोट्स अकाउंट्स बना, कार्तिकेय मैंने एक पूरा वीडियो डाला है आपके फोल्डर में कि नोट्स अकाउंट्स कैसे बनाते हैं फाइनल अकाउंट का, बैलेंस शीट का, तो उसे आप जाके मैंने कहा था वो जरूर देखिए, सिर्फ बैलेंस शीट का फॉर्मेट है, नहीं अगर वो देखेंगे तो हर चैप्टर में आने वाले में दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। चलिए बैलेंस शीट बनाते हैं।
नोट अमाउंट। तो सर मुझे तो याद ही हो गया क्वेश्चन करते करते। तो सबसे पहला पार्ट है हमारा इक्विटी एंड लाइबिलिटी, उसके बाद अंदर आएगा हमारा first part share holder fund, इसमें A part share capital, B part reserve and surplus. थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं। इसके बाद नंबर दो, क्योंकि डिबेंचर भी है इसलिए लिखेंगे नॉन करंट लाइबिलिटी, इसके अंदर ए पार्ट आ जाएगा लॉन्ग टर्म बोरोइंग, नंबर तीन पार्ट करंट लाइबिलिटी, इसके अंदर ए पार्ट आ जाएगा ट्रेड, सिर्फ एक ही चीज था हमारा, एक ही पॉइंट था ट्रेड पेबल। देन क्या आ जाएगा हमारा टोटल। नोट नंबर हम बाद में दे देंगे। चलिए इसके बाद हमारा सेकंड पार्ट आने वाला है एसेट्स। इसका भी फॉर्मेट चेंज हो गया, अभी आप पुराना ही फॉर्मेट पढ़ रहे हो, नया फॉर्मेट में एसेट्स ऊपर जा चुका है। अब इसके बाद पेपर एग्जाम में यही है, एग्जाम में यही है, एग्जाम वाला ही करा रहा हूं मैं, बाकी आप आगे जब जाओगे तो फिर फॉर्मेट थोड़ा बदल गया है। एग्जाम में यही करना है, एग्जाम का मत टेंशन ले। पहला आ जाएगा A part non current asset, इसके अंदर ए पार्ट आएगा फिक्स एसेट्स, इसमें रोमन में वन आ जाएगा पी पी ई, रोमन में टू आ जाएगा इनटेंजिबल क्योंकि मैंने अभी जितने सवाल किए हैं करते करते मुझे समझाते समझाते याद हो गई कि क्या है और क्या नहीं है, तो इसी हिसाब से मैं बनाता जा रहा हूँ। आपको सामने बैलेंस शीट रख के बनाना पड़ेगा ये। इसके बाद सेकंड पॉइंट आ जाएगा non current, other non current asset, other non current assets. इसके बाद तीसरा पॉइंट आएगा करंट एसेट्स। करंट एसेट्स में इन्वेंट्री भी था तो ए पॉइंट। इसके बाद क्या था हमारा? ट्रेड रिसीवेबल। इसके बाद क्या था हमारा? कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। चलिए नोटिंग कर देते हैं हम इसको नोट नंबर वन देंगे क्योंकि यहाँ है, इसको नोट नंबर दो देंगे, इसको नोट नंबर थ्री देंगे, इसको नोट नंबर चार देंगे, इसको नोट नंबर पाँच देंगे, थोड़ा नीचे आएगा, इसको नोट पाँच देंगे, इसको नोट छः देंगे, ये तो डायरेक्ट लिख देंगे, इसको नोट सात देंगे, इसको नोट आठ देंगे, इसको नोट नौ देंगे। थोड़ा हाईलाइट कर देते हैं इसको। यहाँ पे दो नहीं आएगा भाई साहब, यहाँ बी आएगा, ठीक है। अब नोट नंबर वन, और ये बहुत सिंपल हो जाएगा आपके लिए। करना क्या है, जो आपने अब इसको करने का एक ही तरीका है, हमारा बैलेंस शीट और हमारा जर्नल एंट्री। मतलब सर जब हम इसको करेंगे, नोट वगैरह बनाएंगे, बैलेंस शीट बनाएंगे, तो अपनी बैलेंस शीट को सिर्फ देखना है और अपनी जर्नल एंट्री को ही देखना है। ये नहीं कि आप अब जो अगर मैं बात करूं ना, तो इस कंपनी की बैलेंस शीट की अगर मैं बात करता हूं, कौन सी कंपनी की बात कर रहे हो सर? इस कंपनी की बैलेंस शीट की बात कर रहा हूं मैं, कौन सा ये, इसकी बैलेंस शीट को तो देखना भी नहीं है, जो सेलर कंपनी है इसके बैलेंस शीट को नहीं देखना। क्यों नहीं देखना सर? क्योंकि इसके एडजस्टमेंट तो लगा ही चुके हैं हम सारी। तो जब हम काम करेंगे तो वेरी सिंपल सा आपको पॉइंट याद रखना है कि क्या करना है हमें सर, हमें इसके ये वाला अमाउंट देखना है बीटा का, और ये, और ये वाला अमाउंट हमें। अब मैं शेयर कैपिटल से स्टार्ट करता हूं, तो शेयर कैपिटल सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, इक्विटी भी है, तो पहले ये इक्विटी उठाऊंगा बारह लाख, बारह लाख का इक्विटी शेयर कैपिटल लूंगा। नोट नंबर वन, अरे नोट नंबर वन, क्या नोट नंबर वन है हमारा? शेयर कैपिटल। सबसे पहले इक्विटी शेयर कैपिटल, और ये किसका, बीटा लिख रहा हूं, बीटा बायर हो गया बीटा, और अल्फा लिख दूंगा, ठीक है। तो बीटा लिमिटेड का कितने का था? आप इसको थोड़ा सजाने के लिए क्या लिख सकते हैं, बुक में लिखा हुआ होगा वैसे ही करना है कि at the rate hundred rupees each number of shares, ये कर सकते हैं जैसा कि पहले फॉर्मेट में करा हुआ है, ठीक है ना। कब मैंने एक अलग से फोल्डर में भी डाल दिया है वो। और फिर इक्विटी शेयर और भी हमने इशू किए, जो हमने किसको दिए, अल्फा लिमिटेड को बोले थे ना, ले भाई तू शेयर ले जा, कितने शेयर दिए थे, दस हजार, दैट इज याद आया तो सर ये बाईस लाख। आ जाइए प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, तो मेरे बीटा लिमिटेड के भी पहले से कुछ प्रेफरेंस शेयर कैपिटल थे, तो कितने थे बीटा लिमिटेड के प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, छह लाख, और मैंने दिए भी हैं, कितने दिए थे, चार पिचानवे, तो छह लाख, और सर मैंने दिए भी हैं प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, इशू भी किए हैं, कितने, फोर नाइन्टी फाइव। ये कित सिक्योरिटी प्रीमियम तो सिक्योरिटी प्रीमियम में जाएगा ना, अरे वो तो सिक्योरिटी प्रीमियम सामने वाले को दे रहे थे, हमारा थोड़ी है। अब आ जाओ रिजर्व एंड सरप्लस, नोट नंबर टू, सबसे पहले उठा लेते हैं हम क्या अपना जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व देख लो भाई। जनरल रिजर्व कितना अपना, इसका नहीं अपना अस्सी हजार general reserve, profit and loss बासठ हजार। जनरल रिजर्व ये किसका है हमारा, बायर का ले रहा हूं मैं, अस्सी हजार, profit and loss sixty two, और क्या है, और है हमारा अड़तालीस हजार statutory reserve, reserve forty eight thousand है ना, और हमारा वाला भी जुड़ जाएगा इसमें, प्लस सेलर कंपनी का भी जो था सत्ताईस हजार, ठीक है ना, जो था सत्ताईस हजार इस एंट्री के हिसाब से देखा जाए, और यहां पे दे रखा था आपको। चलिए सर ये डन हो गया, ये डन हो गया, ये डन हो गया, जनरल हो गया, पी एंड एल हो गया, स्टेचुरी रिजर्व हो गया। अब डिबेंचर वगैरह ले लें, ये तो नोट नंबर अगले चला जाएगा, क्रेडिटर बिल्स पेबल लग रहा है, देखो कितना आसान बैलेंस शीट है ये तो। इन सभी को टोटल करके यहाँ दिखा देंगे। हाँ इधर एक चीज रह गया हमारा सर, सिक्योरिटी प्रीमियम भी रह गया यहाँ पे, जो कि पचास हजार हमने इशू के टाइम पे कमाए थे, वो तो रह ही गया। कहाँ पे दस नाइन्टी फाइव आएगा? अच्छा दस लाख पचानवे हजार, ओ अच्छा ठीक है, वो बाद में देखेंगे ना टोटल। अच्छा बढ़ गया ये काट के दस लाख पचानवे हजार, ठीक है, बाद में टोटलिंग का प्रोसेस एक बार ही कर लेंगे। चलिए सर आगे देखते हैं, नोट नंबर थ्री किसके लिए है sir? Long term borrowing, three number note. अब डिबेंचर ये पहले हम ले लेते हैं बायर कंपनी का बीटा लिमिटेड का। तो डिबेंचर देखो बीटा लिमिटेड का कितना है, एक पचास, अच्छा एटी फोर, और उसको हमने एक पचास दे दिया। कैसे पता चला एक पचास दिया? इस जनरल एंट्री को देखिए, एक पचास और आ गया, तो एटी फोर और तो पहले 84 था और फिर मैंने इशू कर दिए और एक लाख, ठीक है। नोट नंबर चार, ट्रेड ट्रेड पेबल। सबसे पहले क्रेडिटर, ये लेंगे बीटा लिमिटेड और क्रेडिटर किसका, अल्फा लिमिटेड का, यानी सेलर कंपनी का। बिल्स पेबल ये ले लेंगे बीटा लिमिटेड बायर का और बिल्स पेबल ये अल्फा लिमिटेड का, ठीक है। तो सबसे पहले क्रेडिटर और डेटर को देख लिया जाए, ये थोड़ा सा गैप बना देते हैं इसमें, अभी पता चलेगा। तो देखिए अगर बात करें क्रेडिटर तो पिछहत्तर और एक बीस, एक बीस और सेवेंटी फाइव है ना, एक बीस और सेवेंटी फाइव। और जनरल एंट्री में देखोगे तो एक जगह क्रेडिटर को कम किया है हमने, कितना, तो पच्चीस हमें माइनस कर देना चाहिए यहाँ, लेस कॉमन पच्चीस, ठीक है, समझे बात। अब बीपी पे आ जाते हैं। सर बीपी के अंदर देखा जाए तो क्या है हमारा, पैंतीस और पच्चीस, पैंतीस और पच्चीस, इसका पैंतीस, इसका पच्चीस, और यहां से भी लेस हो जाएगा क्योंकि कॉमन बीपी भी था, कितने का, पांच हजार। टोटलिंग का प्रोसेस हम देख लेंगे बाद में, ठीक है। नोट नंबर चार कंप्लीट, नोट नंबर पांच पे आ जाते हैं, ये थोड़ा बड़ा बन जाएगा। पीपीई, पीपीई क्या क्या है हमारे पास, प्राइमिसेस है, प्राइमिसेस लिया था मैंने, हाँ प्राइमिसेस है, प्लांट एंड मशीनरी है, कंप्यूटर है, तीन चीजें हैं, प्राइमिसेस, प्लांट एंड मशीनरी और कंप्यूटर। और कुछ है क्या? नहीं है। अमाउंट सेम थोड़ी है, मतलब कि चेंज नहीं हुआ।
Premises, plant and machinery, मेरे पास जगह नहीं है तो मैं यहाँ दोनों ऐड करके दिखा दूंगा, ठीक है ना। कितने का है हमारा? प्रेमिसेस की बात करें सात और साढ़े छः, सात और साढ़े छः। अब देखो मैं ऐसा, मैं यहां से डिजिट उठा रहा हूं, लेकिन सर बोलोगे आपने तो मना किया था, मैं ये वाला डिजिट नहीं देख रहा, सात और साढ़े छः, ठीक है ना। मैं चेक अपने इससे ही कर रहा हूं, सात लाख और यहां पे कितने हैं साढ़े छः, तो चलिए आ जाइए सात लाख और छः पचास, छः पचास। अब देखा जाए प्लांट एंड मशीनरी छः बीस और इधर चार अस्सी, छः बीस चार अस्सी। कंप्यूटर देखा जाए तो दो लाख और एक बीस, दो लाख और एक बीस, ठीक है। टोटलिंग का प्रोसेस कर लेंगे बाद में अभी। इसके बाद आ जाओ नोट नंबर छह, नोट नंबर छह, इंटेंजिबल एसेट्स। चलिए sir, intangible assets, intangible assets में अगर देखें तो क्या है, एक हमारा गुडविल और एक यहां दोनों गुडविल, तो दो लाख तेरह हजार और एक लाख, तो साहब आएगा हमारा गुडविल किसका, बीटा का एक लाख, और आएगा गुडविल कितने, हमारा एक लाख तिरपन और पहले से था साठ, दैट इज आ गया हमारा, यहां लाइन नहीं खींचा मैंने, बस फॉर्मेट बना देंगे अभी, रुक जाओ, दो लाख तेरह हजार टोटल, तो इसको ऐसे कर देते हैं, जैसे मर्जी करिए, एक नोट बन गया रेडी, ठीक है। नोट नंबर सात, सर नोट नंबर सात, सात से पहले नॉन करंट एसेट्स में क्या आएगा हमारा सत्ताईस हजार। Sir other non current assets में सत्ताईस हजार क्या आ गया, amalgamation एडजस्टमेंट वाला मैंने बताया था, दो जगह एंट्री जाता है, तो एक वहां गया और एक यहाँ पे आ गया, ठीक है ना। चलिए सर आगे आ जाएं, नोट नंबर सात इन्वेंट्री। इन्वेंट्री में देखिए क्या है, स्टॉक बीटा का लेना है और स्टॉक अल्फा का लेना है। तो ध्यान से देखो, स्टॉक अगर बात करें तो ढाई लाख और यहां पे स्टॉक एक अस्सी, ढाई लाख और एक लाख, और कुछ इसमें प्रॉफिट भी जुड़ा हुआ था जिसे लेस कर देंगे, अनरियलाइज प्रॉफिट। जर्नल एंट्री किया था ना टू गुडविल, अरे गुडविल तो रह ही गया, कौन सा रह गया गुडविल बताओ, कौन सा रह गया गुडविल? छह हजार। सर कहाँ से लिया छह हजार, ये कहाँ कहाँ से ले रहे हो अमाउंट भाई साहब? छह हजार ये वाला लिया स्टॉक, और ये वाला गुडविल तो भूल ही गए, एक नया गुडविल और छह हजार का आया था, तो छह हजार का भी मैच नहीं होता हमारा। गुडविल स्टॉक से जो आया हमारा छह हजार, तो दो लाख अठारह हजार। नोट नंबर आठ, ट्रेड रिसीवेबल, ट्रेड रिसीवेबल पहले हम ले लेते हैं डेटर। डेटर किसका, मैं ऐसे ले लेता हूं बीटा का और अल्फा का, ठीक है। फिर नंबर दो ले लूंगा मैं क्रेडिटर, क्रेडिटर कर रहा हूं B R, bills receivable, beta का और अल्फा का। चलिए डेटर एक दो तीन, डेटर की बात करें तो तीन पंद्रह, देखिए तीन पंद्रह, और यहां डेटर देखिए एक दस, तीन पंद्रह और एक दस, तो आ जाइए तीन पंद्रह एक दस। लेकिन इसके अंदर भी कॉमन डेट था तो लेस कर दें। भाई साहब कितने का कॉमन था? डेटर था कॉमन, ये डेटर कम हो रहा था पच्चीस, पांच नहीं पच्चीस, डेटर कम हुआ था ना पच्चीस, तो एक ही जनरल एंट्री का एक ही साइड करके छोड़ दोगे क्या? जनरल एंट्री का रूल तो कहता है भैया दोनों साइड करोगे तभी तो माना जाएगा आपका सही अकाउंटिंग। बी आर और इसके अंदर आएगा, इसके अंदर हो जाएगा लेस कॉमन, यहां पांच हजार था। चलिए अब बी आर की बात करते हैं तो बी आर बीस और तीस, बीस और तीस, और ये माइनस है, कर लेंगे टोटल अभी। अब अगला नोट क्या है? Last cash and cash equivalent, note number आठ, नहीं नो, इसमें बैंक, ये बायर का और सेलर का। एक बात ध्यान रखिएगा, कई बार हम कभी ना कैश को पेमेंट भी करना पड़ जाता है, उसका भी एडजस्टमेंट लगेगा, अगर वैसे इस वाले सवाल में है नहीं तो। चलिए आ जाते हैं, कितने बैंक है? चौबीस और बारह, चौबीस बारह, चौबीस बारह कितने होते हैं? अब फटाफट टोटलिंग करिए बस, इन सभी को बॉक्स में डाल देता हूं ताकि आपको थोड़ा अच्छा लगे देखने में। टोटलिंग किससे करें? टोटलिंग इससे करते हैं। इसका बताइए टोटल क्या आया? हाँ, नोट नंबर सिक्स, तीन लाख तेरह और छः उन्नीस, अच्छा उन्नीस, ठीक है। अच्छा दो दो गड़बड़ी, ठीक है, तीन लाख पंद्रह हजार, एक लाख दस हजार माइनस पच्चीस हजार, नेट चार लाख, और तीस बीस पचास पाँच, तो चार लाख पैंतालीस हजार, ठीक है। इसका एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख अस्सी हजार माइनस छः हजार, टू नाइन्टी नाइन, ठीक है। अब सभी नोट को ले जाते हैं, चार पैंतालीस, तीन उन्नीस और दो निन्यानवे और छत्तीस। चलिए नोट नंबर जो नौ था वो क्या था, छत्तीस। आठ जो था वो चार लाख, चार कितना था, आठ नंबर नोट क्या था भाई साहब, आठ नंबर नोट है चार पैंतालीस। सात नंबर नोट क्या था, दो लाख दो निन्यानवे। और छः नंबर नोट था, बाकी तो यही है। पाँच नंबर देखिए, सात लाख, तेरह पचास, ग्यारह लाख, एकदम फटाफट टोटल करो, तीन बीस प्लस ग्यारह लाख, अरे प्लस तेरह पचास, सत्ताईस सत्तर, सत्ताईस सत्तर। चलिए इसको देख लेते हैं, एक बीस पचहत्तर माइनस पच्चीस, एक सत्तर, पैंतीस हज़ार, पच्चीस हज़ार माइनस पाँच हज़ार है, माइनस पाँच हज़ार, पचपन प्लस एक सत्तर, दो पच्चीस, सर दो पच्चीस क्या है ये, ट्रेड पेबल। आ जाइए, लॉन्ग टर्म बोरोइंग दो चौंतीस, दो चौंतीस, नोट बनने भर की थोड़ी देरी होती है बस, बाईस लाख, बत्तीस लाख पचानवे हजार, बत्तीस लाख पचानवे हजार। हालाँकि बुक्स ऑफ सेलर था बुक में, लेकिन अभी बायर सीखने, सेलर करेंगे। रिजर्व किसका,
दो लाख सत्तर
दो सड़सठ, चलिए बत्तीस लाख पचानवे हजार, दो लाख सड़सठ हजार, दो लाख चौंतीस हजार, दो लाख पच्चीस हजार, चालीस लाख इक्कीस हजार। अब ये भी यही आना चाहिए, सत्ताईस लाख सत्तर हजार, तीन लाख उन्नीस हजार, दो सत्ताईस टू नाइन्टी नाइन, अड़तीस लाख छियानवे हजार। भाई कहाँ कुछ क्या छोड़ दिया हमने नोट में? बैलेंस शीट में चेक करो, debtor waiter B R B P सब फटाफट ले रखा है। स्टैचुरी रिजर्व हम उसका लिया था, भूल गए थे, ले लिया था हमने स्टैचुरी, दोनों का ले लिया था ना। प्रॉफिट एंड लॉस का काम नहीं है, जनरल रिजर्व नहीं काम है, ये नहीं है, ये नहीं है, नहीं है, नहीं है, stock, sundry debtor, bill receivable, bank भी ले लिया। और कुछ रह गया क्या? दोबारा टोटल कर लेते हैं, आप भी करिए टोटल एक बार। बत्तीस पचानवे सड़सठ चालीस इक्कीस, इनके नोट के भी टोटल करना, क्या पता गलत हो गया हो कोई। ये तो बहुत कम आ गया, दो सतहत्तर, इधर ही टोटल ही गलती है। अच्छा सत्ताईस लाख सत्तर हज़ार, तीन लाख उन्नीस हज़ार, सत्ताईस हज़ार, टू नाइन्टी नाइन, हैं क्या कर रहा हूँ, सत्ताईस लाख सत्तर, अड़तीस छियानवे आ रहा है इधर। जब ऐसा दिक्कत आ जाए तो दोनों का डिफरेंस ले लो, पता चल जाएगा अमाउंट एग्जैक्ट। भाई साहब एक लाख पच्चीस हज़ार क्या छोड़ा है? इन सब का टोटल चेक करना आप एक बार क्रॉस। नहीं ट्रेड रिसीवेबल में ही शो करो, वो कर रखा है आपकी किताब में, वो मान के चलो एरर ही है। हाँ सर, हमें बीपी और क्रेडिटर दोनों के कौन लिए? दोनों के क्यों लिए? मैंने जनरल एंट्री का लिया है, दोनों का नहीं लिया, उस अपना और जनरल एंट्री का। इन्वेंट्री का टोटल ठीक है, देखना एक बार।
ट्रेड रिसीवेबल कितना है ट्रेड रिसीवेबल? यहाँ गड़बड़ी लग रही है मुझे, नहीं ठीक है। इन्वेंट्री, अरे गलत कर दिया, चार चौबीस हो गए, टोटल गलत था ये। लो जी आ गया चार चौबीस और माइनस तीन उन्नीस करेंगे तो वही फर्क आ रहा है एक लाख। नहीं मैंने कहाँ लिख दिया इसको, यहाँ करेंगे ना चार चौबीस इन्वेंट्री में, चौबीस माइनस दो पच्चीस, चलो कर लेते हैं। चार चालीस और ये हो गया मैच। एक बार कंक्लूड कर देते हैं सवाल को। देखिए ये सवाल हमारा अभी सेलर का बुक भी बनाना है इसमें, लेकिन हमने क्या बनाया सिर्फ बायर। हमने दो सवाल कर लिए बायर के बुक के, इंक्लूडिंग एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट एक रियलाइजेशन एक्सपेंस वाला रहता है, बाकी इसमें ज़्यादा एडजस्टमेंट नहीं है। ये चैप्टर मैं मुश्किल नहीं कहूँगा, ये चैप्टर मैं कहूँगा लेंदी जरूर है, क्योंकि पहले आप करेंगे पीसी निकालेंगे, पीसी के बाद बायर की जनरल एंट्री और फिर उसके बाद बैलेंस शीट। लेकिन एग्जाम में कभी इतना लेंदी आ ही नहीं सकता। एग्जाम में पाँच नंबर में पीसी दे दिया, हो सकता है एग्जाम एग्जाम में ये दोनों दे दिया उसने पंद्रह नंबर का, या ये भी पॉसिबल है एग्जाम में ये दे दे और बैलेंस शीट ये दे दे और ये दे दे, ठीक है ना, या फिर सेलर के पॉइंट से पूछेगा। तो ये था हमारा बुक्स ऑफ बायर। आज के एडजस्टमेंट में हमने क्या सीखा? आज के एडजस्टमेंट में हमने सीखा एक तो सीखा हमने unrealised stock. Sir unrealised stock क्या होता है, जब कभी भी कंपनी एक्वायर कर लेती है किसी कंपनी को और ये देखती है कि आपस में उन्होंने आपस में सामान बेचा है तो उनके स्टॉक में जुड़ा हुआ है, तो ऐसे सिचुएशन में क्या करते हैं, हम स्टॉक के वैल्यू को कम कर देते हैं जितना प्रॉफिट एडेड है और उसे गुडविल से मैच कर देते हैं। अगला था हमारा कॉमन डेट। कॉमन डेट के अंदर क्या था, हम एक ही व्यक्ति को सामान बेचते भी हैं और एक ही व्यक्ति को खरीदते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में हम हमेशा अपना डेटर कम कर देते हैं क्योंकि वो डेटर हमारा हो चुका है, और अपने क्रेडिटर को क्या करते हैं, कम करते हैं। दोनों चीजें कम करना है। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि जब हम एक्वायरिंग करेंगे, जब हम एक्वायरिंग करेंगे तो एक्वायरिंग करते टाइम पे सारे एसेट्स जो यहाँ पे लिए जाएँगे, ए, लिए जाएँगे उसके अंदर ये इंपैक्ट नहीं आएगा कि क्या कॉमन डेट था। एक्वायरिंग तो हम सारे कर लेंगे, उसके बाद फिर सिर्फ बायर कंपनी बैठ के अपनी एडजस्टमेंट एंट्री करके अपनी बैलेंस शीट को पूरा सुधार लेगा। समझे बात आप? पहले ही मत कर देना सर कॉमन डेट था, पाँच हजार यहाँ से घटा दो, पाँच हजार यहाँ से घटा दो, तो वो गलत हो जाएगा। इस एंट्री में तो आपको सीधा सीधा सारे एसेट्स उठा के रख लेने हैं और सारे लाइबिलिटी उठा के रख लेने हैं जो जो बोले गए हैं। अब जो कॉमन डेट वाला हो, अनरियलाइज्ड स्टॉक वाला हो या और कोई भी एडजस्टमेंट हो, वो बाद में लगाया जाता है। क्योंकि अगर ऐसा हुआ, सोचो आप, सामने वाली कंपनी मेरे स्टॉक के बदल, बदले ही चल रहा है, सामने वाली कंपनी मैंने दो करोड़ रुपए का स्टॉक दे रखा है और उसमें सिर्फ एसेट्स में स्टॉक दो करोड़ का है। अब मैं बोलूं कि भाई तेरी कंपनी को मैं खरीद रहा हूं, खरीदने के बाद मैं उसका वैल्यूएशन तो लगाऊँगा ना कि दो करोड़ रुपए उसने अरेंज करके तो कैश दिया ही होगा। अगर मैं वैल्यूएशन लगाता हूं कि इसे मैंने ही बेचा है, उसको मैंने ही बेचा हुआ है, और मैं बोलूं कि भैया ये तो मेरा ही स्टॉक है, तो वो ऑटोमेटिक उसकी कंपनी बन जाएगी अगर वैसे देखा जाए तो। तो हम क्या करते हैं, सामने वाली कंपनी ने मुझे पैसे भी दिए थे, ऐसे नहीं कि पैसे नहीं दिए थे, पैसे दिए थे, और वो जो तेरे पास स्टॉक दिख रहा है वो तुम्हारा स्टॉक है, हम परचेज कंसिडरेशन निकालते समय पे या फिर तुम्हें वैल्यूएशन पे करते समय पे हम यही वैल्यू लेंगे स्टॉक का, लेकिन फिर बाद में हम उसको एडजस्टमेंट कर देंगे। ठीक है, क्लियर आपका? तो हमने क्या करा, सबसे पहले पीसी, फिर ये, और फिर जर्नल एंट्री में देख लीजिए तीन से चार, एक जर्नल एंट्री और ऐड हो जाएगा किसका, रियलाइजेशन एक्सपेंस, और वो भी गुडविल से एंट्री करेंगे या कैपिटल रिजर्व से कर लेंगे। हाँ, अब मजे की बात सर, यहाँ पे आपने गुडविल टू स्टॉक किया है, लेकिन मान लो यहाँ पे कैपिटल रिजर्व निकला होता तो यहाँ गुडविल टू स्टॉक नहीं हो रहा होता, कैपिटल रिजर्व टू, क्योंकि मैंने क्या बताया, जब दोनों चीजें आ जाती है तो आप ऐसे थोड़ी बोलोगे थोड़ा सा फायदा थोड़ा सा नुकसान एक ही कंपनी से, तो आप एक ही चीज को लेके चलोगे। मान लेते हैं कि आपकी इस एंट्री के अंदर कैपिटल रिजर्व निकल रहा होता और पूरे सवाल में ही कैपिटल रिजर्व निकल रहा होता, तो ऐसे सिचुएशन में हम ये वाली एंट्री किसको डेबिट करते हैं, कैपिटल रिजर्व टू स्टॉक से इस एंट्री को कंपनसेट करते हैं। ये राइट ऑफ करने का बेसिकली ये एंट्री है हमारा। ठीक है, तो चलिए ये हमारा पूरा का पूरा एक क्वेश्चन आपकी किताब का भी क्वेश्चन था और टेन ईयर में भी डाला हुआ क्वेश्चन था इस तरीके का। अ, तो ये हमने पूरा डन किया।